Hello and welcome all my dear student. तो आज सिक्स स्टैंडर्ड का फर्स्ट चैप्टर, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। इस चैप्टर का नाम है natural resources. Natural resources in Marathi called नैसर्गिक साधन संपत्ति। ओके, तो कौन-कौन से Natural Resources पढ़ेंगे हम? Air यानी कि हवा, वाटर मतलब पानी, और, और लैंड जमीन। ओके, तो Air, वाटर, लैंड ये बहुत इंपॉर्टेंट Natural Resources है। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या टर्मिनोलॉजीज है, ये सारी टर्मिनोलॉजी हम क्लियर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं Natural Resources. तो एक चीज याद रखो, नेचुरल मतलब नैसर्गिक। ओके, Natural Resources. अब देख लो, there are three main sphere on earth. Earth के ऊपर, अर्थ मतलब क्या, अपना globe, this is the earth. Okay, ये अर्थ है सपोज, ठीक है। अब अर्थ, अर्थ मतलब एक प्लेनेट है। अब प्लेनेट और सैटेलाइट के क्या मीनिंग होते हैं आराम से समझना। Solar system, solar system, solar system में क्या होता है, sun at the centre, sun at the centre and all the bodies which are revolving around the sun they are called as planets. उसको क्या बोलेंगे, प्लेनेट। और प्लेनेट के सराउंडिंग में जो कुछ भी घूमता है उसको बोलते हैं सैटेलाइट। जैसे moon, moon is revolving around the earth, तो मून क्या हो गया, सैटेलाइट हो गया। और कौन सा सैटेलाइट होगा, natural satellite, because moon is created by nature ना। अगर सपोज आर्टिफिशियली बनाने आता तो सबका अलग-अलग मून होता, सबके घर पे एक मून होता, ठीक है ना। <laughs> तो moon is a natural satellite of earth. तो जो सन के सराउंडिंग में, सूर्य, स-, सूरज के सराउंडिंग में घूमते हैं बॉडीज, उनको प्लेनेट बोलते हैं। और वैसा ही एक प्लेनेट है अर्थ जिसपे हम रहते हैं। तो ये जो अर्थ है, there are three main sphere on the earth. Earth के ऊपर तीन मेन स्पीयर है। कौन कौन से है? Number one hydrosphere, number two lithosphere and number three atmosphere. तो हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर, क्या वाटर, ओके। लिथोस्फीयर मतलब जमीन, लैंड, ओके। और एटमॉस्फेयर मतलब Air, एटमॉस्फेयर मतलब Air. तो अर्थ जो है, अर्थ के तीन मेन लेयर है, तीन मेन लेयर है। नंबर वन हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर मतलब जो पानी से बना है उसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोस्फीयर बोलेंगे। जो जमीन से बना है, लैंड, जमीनी ना बनलेला है, उसको बोलेंगे लिथोस्फीयर। और एटमॉस्फेयर मतलब क्या, ये जो अर्थ है, अर्थ के सराउंडिंग में एक गैसेस का एनवेलप है, ओके, एक गैसेस का एनवेलप है। This gases envelope, this gases covering is called as atmosphere. उसको क्या बोलेंगे, एटमॉस्फेयर, ओके। तो गैसेस का जो एनवेलप है अर्थ के सराउंडिंग में उसको बोलेंगे एटमॉस्फेयर। अब आप बोलोगे सर ये गैसेस है तो एस्केप होना चाहिए, ऐसे अर्थ ने पकड़ क्यों रखा है? तो उसका रीजन क्या बताते हैं फिजिसिस्ट के, ग्रेविटेशन।
ग्रेविटेशन मतलब अर्थ में एक अट्रैक्टिव फोर्स है जो हवा को क्या करेगा, अपने अंदर पकड़ के रखेगा, छोड़ेगा क्या ऐसे नहीं। तो ग्रेविटेशन के वजह से ये हवा अर्थ ने पकड़ के रखी हुई है, वो बह तो सकती है लेकिन अर्थ को छोड़ के जा सकती है क्या? नहीं। So this atmosphere is held, इस एटमॉस्फेयर को पकड़ रखा है किसने? ग्रेविटेशन ने। तो ये गैसेस का जो एनवेलप है इसको क्या बोलेंगे? ग्रेविटेशन, सॉरी इसको क्या बोलेंगे? एटमॉस्फेयर। क्या बोलेंगे? एटमॉस्फेयर। ठीक है, अब एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे। एटमॉस्फेयर किसको बोलेंगे देख लो, एटमॉस्फेयर क्या होता है। ठीक है, तो एटमॉस्फेयर क्या होता है? द एनवेलप, एनवेलप मतलब कवरिंग, लेटर के लिए एनवेलप होता है ना, पुट्ठा cover, envelope of gases around the earth is called atmosphere. तो जो अर्थ के सराउंडिंग में गैसेस का एनवेलप है, ये जो कुछ भी एनवेलप है गैसेस का, ये देखो ये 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 जो गैसेस का एनवेलप है, this gases envelope surrounding the earth is called as atmosphere. उसको क्या बोलेंगे? एटमॉस्फेयर। अब एटमॉस्फेयर के कितने लेयर होते हैं? पांच लेयर होते हैं। कितने लेयर होते हैं? पांच लेयर होते हैं। कौन सा पहला लेयर होता है? ट्रोपोस्फियर। पहला लेयर होता है ट्रोपोस्फियर। इमेजिन करो ये अर्थ का सरफेस है, तो अर्थ के सरफेस पे पहला लेयर कौन सा होता है? ट्रोपोस्फियर। कौन सा लेयर होता है? ट्रोपोस्फियर। दूसरा लेयर कौन सा होता है? स्ट्रेटोस्फियर। इसके बाद दूसरा लेयर कौन सा होता है? स्ट्रेटोस्फियर। समझ रहे हो ऐसे? तीसरा लेयर कौन सा होता है? मेसोस्फीयर। कौन सा होता है? मेसोस्फीयर। इसके बाद मेसोस्फीयर, मेसोस्फीयर के बाद आइनोस्फीयर, आइनोस्फीयर। अब ये ट्वेल्थ में बहुत डिटेल में पढ़ोगे आप, ठीक है। और फाइनली होता है एक्सोस्फीयर, उसके बाद होता है एक्सोस्फीयर। ये बारह किलोमीटर तक का होता है, ठीक है। चलो ये आप बर्डन काय को पढ़ाते हैं, आपको दिया ही नहीं तो क्यों टेंशन लेना, ठीक है ना। तो आप एटमॉस्फेयर के कितने ले रहे हैं आपको याद रखना, ये सारी चीजें बोर्ड पे जो कुछ भी लिखूंगा मैं इसका रट्टा मारना है। अब आप बोलोगे सर रट्टा मारने सिखा रहे हो, हाँ मैं सिखा रहा हूँ, अपनी एजुकेशन सिस्टम ही वैसी है। पहले तो समझ लेना, समझ के रट्टा मार लेना। ये पूरा आपको पोपट की तरह बोलता बोलने आने चाहिए, और पॉजिटिव क्या होना चाहिए, समझना भी चाहिए और बोलने भी आना चाहिए, ठीक है। तो हमने शुरू किया था Natural Resources से, तो यहाँ पर कितने Natural Resources है? तीन स्पीयर है अर्थ के ऊपर। हाइड्रोस्फीयर मतलब जो पानी से बना है, लिथोस्फीयर जो जमीन से बना है, एटमॉस्फेयर जो हवा से बना है। तो एटमॉस्फेयर किसको बोलेंगे? The envelope of gases present around the earth is called as atmosphere. Atmosphere के कितने लेयर होते हैं? पांच। Troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere. Troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, ये पांच लेयर होते हैं, ठीक है। अब देख लो, in all three, all these three spheres living organisms are present. Living organism मतलब सजीव जो जिंदा है, जैसे कि हाइड्रोस्फीयर पानी में कौन होती है? फिश, फिश होता है। उसके बाद और कौन से बहुत तरीके के फ्री फिश होते हैं, इसमें खेकड़े होते हैं, इसमें फ्रॉग होते हैं, बेंटकोली होते हैं, बहुत सारे बहुत सारे स्नेक, सांप रह सकते हैं। तो एक एग्जांपल बताया मैंने सिर्फ हाइड्रोस्फीयर में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, कौन से? फिश। लिथोस्फीयर जमीन पे कौन होता है? ह्यूमन बीइंग, हम जमीन पे रहते हैं ना, human being very important for land पे कौन से सजीव रहते हैं, कौन से ह्यूमन लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं? Human beings. और हवा में कौन रहते हैं? बर्ड्स, बर्ड्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बहुत तरीकों के लाइफ उसमें रहती है, ठीक है ना। तो in all these three sphere living organisms are seen. Water में भी लिविंग ऑर्गेनिज्म देखने को मिलती है, जमीन पर भी देखने को मिलती है, हवा में भी देखने को मिलती है। उसके बाद these all three sphere constitute of biosphere, very important term. तो ये तीनों लेयर जिसमें भी लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं उसको बोलते हैं बायोस्फीयर। उसको क्या बोलते हैं? बायोस्फीयर। समझ में आया? तो बायोस्फीयर किसको बोलते हैं? तो जो Natural Resources है या फिर अर्थ के तीन लेयर होते हैं, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर। हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर, लिथोस्फीयर मतलब लैंड मतलब जमीन, और एटमॉस्फेयर मतलब Air. तो ये तीनों लेयर में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो जिंदा होते हैं। वाटर में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, लैंड में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, Air में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो जिस जिस लेयर में लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उन तीनों लेयर को कंबाइन करके क्या बनता है? बायोस्फीयर। क्या बनता है? बायोस्फीयर। अब देख लो जो अर्थ सरफेस है, टोटल अर्थ सरफेस, ठीक है ना। अब अगर आप नक्शा देखोगे अर्थ का ऐसा, ओके, यहाँ पर हमारा भारत है, ऐसे भारत माता की जय, इस टाइप का कुछ भारत है हमारा। तो कितना पार्ट उसका जमीन का है? 29% ऑफ सरफेस ऑफ अर्थ, हाँ, 29% surface of earth is occupied by जमीन। ओके, उसको जमीन ने ऑक्यूपाई किया है। तो लिथोस्फीयर कितना है? 29%, और 71% क्या है? पानी है। अर्थ सरफेस का 71% क्या है? पानी है। और सराउंडिंग स्पेस में एटमॉस्फेयर है, तीन लेयर है ना, या तीन स्फीयर है, तो सराउंडिंग स्पेस में क्या है? एटमॉस्फेयर। तो लिथोस्फीयर कितना है? 29%, जमीन कितनी है? 29% है। 71% क्या है? हाइड्रोस्फीयर मतलब पानी है, बाकी सब ये बड़े-बड़े महासागर है ना, ओशन से बड़े-बड़े, ठीक है ना, तो सारा क्या है? पानी है। और बचा हुआ स्पेस में ये जो सराउंडिंग रीजन है उसमें क्या प्रेजेंट होता है? एटमॉस्फेयर। और ये तीनों में भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? बायोस्फीयर। क्या बोलते हैं? बायोस्फीयर। तो air, water and land are three important natural resources. Natural resources मतलब नैसर्गिक साधन संपत्ति, मतलब नेचुरली वो हमें लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद अब आर्टिफिशियली जमीन बनाए क्या हमने? नहीं। तो फिर because of these natural resources basic need, human के कितने बेसिक नीड है? तीन। कौन कौन से? अन्न, वस्त्र, निवारा। कौन कौन से? अन्न, वस्त्र, निवारा, food, shelter, cloth, food, shelter, cloth. Basic needs of living world are fulfilled. तो ये तीनों बेसिक नीड कौन प्रोवाइड करता है? हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर। कैसे? लिथोस्फीयर क्या प्रोवाइड करेगा? शेल्टर। रहते कहां पे हो आप? रहते कहां पे हो? जमीन पे, तो शेल्टर प्रोवाइड करेगा। उसके बाद, उसके बाद एटमॉस्फेयर में क्या? Oxygen, very important, without oxygen we can not live. हम जी सकते हैं क्या? नहीं जी सकते। शेल्टर लिथोस्फीयर से मिलता है, लिथोस्फीयर से मिलता है। क्लॉथ लिथोस्फीयर से मिलता है। हाइड्रोस्फीयर पानी पीने के लिए हाइड्रोस्फीयर लगेगा, तो इसके बजाय हम जी सकते हैं क्या? नहीं। तो हेंस फॉर सस्टेनिंग लाइफ, तो जिंदगी जीने के लिए they are important. Without this three layer we can not survive on the earth surface. तो इन तीन लेयर के बिना हम जी सकते हैं क्या? नहीं जी सकते। तो लाइफ जीने के लिए ये तीन लेयर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पॉज करके सारी चीजें लिख लो या स्क्रीनशॉट ले लो और बाद में लिख लेना।
तो अब Air के बारे में पढ़ते हैं। देखो हमने क्या सीखा था कि जो गैसेस एनवेलप है अर्थ के सराउंडिंग में उसको बोलते हैं एटमॉस्फेयर, और एटमॉस्फेयर में सारा Air होता है, ठीक है। तो इमेजिन करो, इमेजिन करो कि ये अर्थ है, हाँ, छोटी निकालूंगा मैं, स्पेस नहीं है, suppose this is the earth, ठीक है, इसको अर्थ बोलेंगे, ओके, ये अर्थ है, समझो गोला है, ये अर्थ है, ओके। तो अर्थ के सराउंडिंग में जो गैसेस का एनवेलप है, ओके, उसको बोलेंगे एटमॉस्फेयर। तो ये सारा एटमॉस्फेयर है, और एटमॉस्फेयर को किसने पकड़ रखा है? ग्रेविटेशन है, ठीक है। अब इसके सराउंडिंग में जो पहला लेयर बनता है, पहला लेयर बनता है, इसको बोलते हैं, किधर गया रे, किधर गया ये ट्रोपोस्फियर, ये नंबर वन, ओके, इसको बोलेंगे ट्रोपोस्फियर, दिस इज ट्रोपोस्फियर। अब ट्रोपोस्फियर के बाद जो दूसरा लेयर है, दूसरा लेयर है, दिस इज दूसरा लेयर, इसको बोलेंगे स्ट्रेटोस्फियर। जगह नहीं है इसलिए मैं छोटे छोटे ड्रॉ कर रहा हूं, इसको क्या बोलेंगे? स्ट्रेटोस्फियर, दो नंबर का, ओके। तीन नंबर का मेसोस्फीयर, तीन नंबर का क्या है? मेसोस्फीयर, ओके, ये mesosphere, okay, mesosphere number three, okay, mesosphere. Mesosphere के बाद चार नंबर, चार नंबर का आएगा मेसोस्फीयर के बाद आयनोस्फीयर, दिस इज नंबर फोर। और आयनोस्फीयर के बाद फाइनली आएगा, फाइनली आएगा एक्सोस्फीयर, नंबर पांच, एक्सोस्फीयर, ठीक है, एडजस्ट करो, ओके। तो सेंटर में अर्थ है, ये, ये पहला लेयर, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। तो ये गैसेस का जो एनवेलप बना है अर्थ के सराउंडिंग में, उसको हम बोलेंगे एटमॉस्फेयर। और एटमॉस्फेयर में सारा क्या होता है? Air. और Air क्या होता है? Mixture of gases, mixture of all kind of gases. और गैसेस क्या होता है? There are three states of matter, solid, liquid and gases, ठीक है ना, गैसेस, ओके। तो चलो Air के बारे में डिटेल पढ़ना शुरू करते हैं। तो what is the air? Okay, air क्या होता है बेसिकली? चलो, तो Air क्या होता है हमने सीखा, देख लो, Earth is surrounded by atmosphere. Earth किससे सराउंडेड है? अर्थ सराउंडेड है एटमॉस्फेयर से, अर्थ सराउंडेड है एटमॉस्फेयर से, which is made up of air. तो एटमॉस्फेयर में बेसिकली होता क्या है? Air होती है। क्या होता है? Air होती है। तो एटमॉस्फेयर में सारा क्या होता है? <coughs> Air होता है। Air मतलब हवा, <coughs> Air होता है। तो Air की डेफिनेशन क्या है? Air is mixture of gases, अलग अलग तरीकों के गैसेस का मिक्सचर, उसको क्या बोलते हैं? Air. क्या बोलते हैं? Air. द कंस्टिट्यूएंट मतलब घटक, किससे क्या क्या घटक है उसके, क्या क्या कंपार्टमेंट है, क्या किससे बना है, कंस्टिट्यूएंट घटक of air are as follows. तो उसके कंस्टिट्यूएंट एज फॉलोज है। नंबर वन नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का फॉर्मूला होता है एन टू, नाइट्रोजन होता है उसमें। ऑक्सीजन ओ टू, ऑक्सीजन होता है। Carbon dioxide C O two, carbon dioxide होता है उसमें। Six type of inert gases. पहले तो इनर्ट का मतलब समझो, इनर्ट मतलब लेस रिएक्टिव, मतलब ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं होंगे, अपना अपना सीधे सीधे रहेंगे। क्यों नहीं रिएक्ट होंगे? बिकॉज ये स्टेबल होते हैं। कैसे होते हैं? स्टेबल, किसी के साथ भी रिएक्ट नहीं होते। तो six type of inert gases कौन कौन से हैं? Helium, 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 neon, neon, argon, argon, krypton, krypton, xenon, xenon and radon.
रेडॉन। तो एक दो तीन चार पांच छह, six type of gases, inert gases जो किसी के साथ रिएक्ट नहीं होंगे। ओके, हेलियम का symbol H E, neon, argon, krypton, xenon और रेडन। याद रखना, काम आएगा आपको, ठीक है। नॉलेजेबल लेक्चर से अपने सारे। ओके, उसके बाद नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होता है N O two, sulphur dioxide S O two, water vapours पानी की वाफ एच टू ओ गैसेस। पानी को अगर हीट अप करोगे तो वेपर्स बन जाएंगे उनके। क्यों बनेंगे वेपर्स? अब देख लो, जमीन का इकहत्तर टक्के पार्ट, इकहत्तर टक्के पार्ट पानी ने लिया हुआ है, हमने देखा 29% लिथोस्फीयर, 71% वाटर सरफेस। अब सन जब निकलेगा तो पानी गर्म होगा, पानी गर्म होगा, पानी गर्म होकर उसका इवेपोरेशन होगा, इवेपोरेशन होगा मतलब लिक्विड से गैसेस बनेगा, तो वो इवेपोरेशन होने के बाद पानी की वाफ, पानी के गैसेस या स्टीम किधर जाएगी? एटमॉस्फेयर में जाएगी, ठीक है। तो वो वाटर वेपर्स। और सबसे जो डेंजरस होते हैं that is dust particle, धूल के कण, धूलीचे कण सबसे डेंजरस ये होते हैं। तो हवा में इतनी सारी चीजें होती है, इतनी सारी चीजें होती है। क्या है? Air is mixture of all kind of gases. कौन कौन से gases? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, six type of inert gases, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, water vapours और डस्ट पार्टिकल। इतनी सारी चीजें Air में प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब the proportion of gases in different sphere of earth is as follows, as follows. Imagine करो ये अर्थ है और अर्थ के सराउंडिंग में ये आखिरी लेयर, पांचवा लेयर है, पांचवा लेयर, तो ये पांच लेयर तक सपोज 100 किलोग्राम Air है, सपोज, सपोज कितनी, 100 किलोग्राम Air, सपोज मैं कंसीडर करो परसेंटेज में बताना, 100 किलोग्राम Air है, ठीक है। तो उसमें की ट्रोपोस्फियर जो पहला लेयर है, ट्रोपोस्फियर में 80 किलोग्राम मतलब मैक्सिमम Air, मैक्सिमम Air तो यहीं पर रहेगी, ओके, मतलब 80% Air यहां पर है पहले लेयर में। अब क्यों है? Because इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा रहेगा, because देखो एटमॉस्फेयर को ग्रेविटेशन ने पकड़ रखा है, ऐसे खुद के तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, जो Air है उसको अपने तरफ ही अट्रैक्ट कर रहा है और इस अट्रैक्शन की वजह से इसने इसको पकड़ रखा है, ठीक है, gravitational force toward the centre of earth. तो 80%, 80 किलोग्राम, अ, मास टोटल Air का कहां पे है? पहले लेयर में, ट्रोपोस्फियर में। अब स्ट्रेटोस्फियर में, स्ट्रेटोस्फियर में 19% है, 19% कहां पर है? स्ट्रेटोस्फियर में। तो स्ट्रेटोस्फियर में भी है हवा, लेकिन पहले लेयर जितनी डेंस है क्या? नहीं, फिर भी है। हाँ, तो 19% यहां पर, तो 80 और 90 कितना हो गया? 99%। तो ये दो लेयर में ही होगा। अब बाकी को लिए तो कुछ बचा ही नहीं। जैसे कि मेसोस्फीयर में वेरी लेस प्रोपोर्शन, बहुत कम प्रोपोर्शन में, तीसरा लेयर देख लो मेसोस्फीयर में very less proportion, okay. Mesosphere के बाद बारी आती है आयनोस्फीयर की। आयनोस्फीयर में उससे भी कम, आयनोस्फीयर में उससे भी कम, आयनोस्फीयर में उससे भी कम Air हो गया। अब लास्ट में कौन बचा? एक्सोस्फीयर, आखिरी वाला लेयर, नो गैसेस, इसमें तो गैसेस रहेंगे ही नहीं, रहेंगे ही नहीं। समझ में आया? तो सबसे पहला जो लेयर है उसमें ही ट्रोपोस्फियर में, और ये ट्रोपोस्फियर अर्थ से 12 किलोमीटर तक रहता है, इतना याद रखो, बाकी का टेंशन मत लो। तो अर्थ से 12 किलोमीटर तक ही Air है, बारह किलोमीटर के बाद Air की डेंसिटी कम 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 होती जाएगी, ठीक है। तो ये पाँच लेयर और उसमें कितनी हवा होती है, ओके। तो the amount of gases is highest near the surface of earth. तो जितने अर्थ के नजदीक आओगे आप उतनी हवा ज्यादा है, उतनी हवा ज्यादा है, बरोबर है। अर्थ के नजदीक जितना जाओगे उतनी हवा ज्यादा है। एज we go higher, अब यहाँ से अगर आप ऊपर जाओगे तो धीरे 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 हवा कम होती जाएगी। हायर एंड हायर, ऊँचा ऊँचा जाओगे आप, from the surface, surface of earth से ऊपर जाओगे तो प्रपोर्शन, प्रमाण, proportion of gases goes on decreasing. तो हवा का प्रमाण, हवा का परसेंटेज डिक्रीज होते जाएगा। देखो ना, सारी हवा तो पहले ही लेयर में है, तो जैसे जैसे आप ऊपर ऊपर चले जाओगे वैसे वैसे प्रपोर्शन कम होते जाएगा। Air is rarer at the higher altitude. Altitude मतलब हाइट, ऊंचाई, ऊंचाई। जितने आप ऊंचाई पे चले जाओगे उतनी हवा आपको कम लगेगी। जैसे आप माउंट एवरेस्ट पे चले जाओ, कितनी हाइट होती है? आई थिंक 8.8 किलोमीटर, हाँ 8.8 किलोमीटर हाइट होती है माउंट एवरेस्ट की। माउंट एवरेस्ट पे आप चढ़ जाओ, वहाँ पर आपको सांस लेने में तकलीफ होगी। उसका रीजन ये होगा कि वहाँ पर हवा कम होगी। तो जैसे जैसे आप ऊपर ऊपर जाओगे वैसे वैसे हवा का प्रोपोर्शन कम होते जाएगा। So this is the air and that are the content of air. Pause करके लिख लो या स्क्रीनशॉट ले लो। अब दो पॉइंट क्लियर करेंगे। उसमें का पहला importance role of atmosphere, atmosphere का रोल क्या होता है, और use of constituent gases in air. तो Air में बहुत सारे गैसेस होते हैं, अभी हमने पढ़े बहुत सारे गैसेस होते हैं। गैसेस के मिक्सचर को ही हम क्या बोलते हैं, Air बोलते हैं, बराबर। तो कंस्टिट्यूएंट मतलब घटक। तो हवा के जो जो घटक है, जो कंस्टिट्यूएंट है, उनका क्या-क्या यूज होता है ये हम देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं नाइट्रोजन। ओके, तो नाइट्रोजन लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो प्रोटीन होता है, ये प्रोटीन क्या होता है, जिससे बॉडी बनी हुई है, ये एक्सटर्नल ऑर्गन जिससे बने हुए हैं, जो कुछ भी दिख रहा है आपको, बाल रहने दो, नाखून रहने दो, स्किन रहने दो, ये सारी प्रोटीन से बनी हुई है, ठीक है। तो प्रोटीन का सबसे मेन कंस्टिट्यूएंट, प्रोटीन का अगर आप मॉलिक्यूलर फार्मूला या केमिकल फार्मूला देखोगे, जैसे वाटर का फार्मूला क्या होता है एच टू ओ, ऐसे प्रोटीन का फार्मूला देखोगे तो उसमें इंपॉर्टेंट क्या है, नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन कहाँ पर काम आता है, प्रोटीन बनाने के लिए, building of protein in living organism, organism में प्रोटीन बनाने के काम आता है। उसके बाद प्रोडक्शन ऑफ अमोनिया, अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है, अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री, याद रखना, ज्यादा टेंशन नहीं लेना, अभी आप सिक्स में हो, <laughs> आपके लेवल के हिसाब से अगर, अगर आपने इसका फॉर्मूला भी याद कर लिया तो बहुत है। ओके, प्रोडक्शन ऑफ अमोनिया मतलब N H three, N H three में एन है, एन मतलब nitrogen. Air tight packing of food, chips वगैरह आप जो खाते हो ना, फूड को अगर पैक करना हो, पैक करना हो तो उसमें गैस से पैक किया जाता है। जैसे कि चिप्स का पैकेट अंदर गैस भरा हुआ होता है, तो ऐसे फूड को पैक करना हो तो ये गैस का यूज किया जाता है। इसको उस गैस में पैक करने से आ, अनाज खराब नहीं होगा, ओके, कोई रिएक्शन नहीं होने देता वो, इसलिए वो खराब नहीं होता है। ओके, उसके बाद सेकंड वन ऑक्सीजन।
एक चीज याद रखो, ऑक्सीजन का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है रेस्पिरेशन और कंबशन में। What is mean by respiration? Oxygen अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ देना, ऐसी एक एबिलिटी होती है लिविंग ऑर्गेनिज्म में। इस एबिलिटी को, इस प्रोसेस को बोला जाता है रेस्पिरेशन। तो बिना ऑक्सीजन के रेस्पिरेशन ही नहीं होता। हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं, ऑक्सीजन अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर, oxygen, carbon dioxide, oxygen, carbon dioxide, oxygen, carbon dioxide, इसको बोलते हैं रेस्पिरेशन। कंबशन मतलब जलाना, किसी चीज को जलाना। एक चीज याद रखो, ऑक्सीजन खुद नहीं जलता, लेकिन इसके बगैर जलता भी नहीं, कोई चीज जलती भी नहीं है। तो ये जलने के लिए मदद करता है सिर्फ, it help combustion, it is not combustile, वो खुद नहीं जलता, लेकिन इसके सिवाय कोई चीज जलेगी भी नहीं। समझ में आ रहा है? तो ऑक्सीजन खुद नहीं जलता, जलने को सपोर्ट करता है, it support combustion. Without oxygen no combustion takes place, बिना ऑक्सीजन के कंबशन नहीं होता। ऑक्सीजन खुद नहीं जलता, मैं खुद नहीं जलूँगा, लेकिन मेरे सिवा तुम किसी को जला भी नहीं सकोगे। That is oxygen for you. Okay, तो ऑक्सीजन क्या होता है? खुद नहीं जलता, लेकिन इसके बगैर कोई चीज जलती भी नहीं। तो it help combustion, it help combustion, खुद नहीं जलता लेकिन जलने के लिए मदद करता है। उसके बाद आता है नंबर कार्बन डाइऑक्साइड का। Everybody knows the formula for carbon dioxide, CO2, oxygen O2, nitrogen N2. Okay, तो फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस होती है, इस प्रोसेस के मदद से जो प्लांट होते हैं खुद का अनाज खुद बना लेते हैं। ओके, फोटोसिंथेसिस इन प्लांट, इसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड की मदद होती है। फायर एक्सटिंग्विशर मतलब क्या? अग्निशामक दल, मतलब क्या, वो टाकी रखी हुई होती है पेट्रोल पंप पे या किसी बड़े बिल्डिंग में, आग लग जाए तो उसको फोड़ के बहुत सारा बाहर गैस निकलता है, that gas is nothing but carbon dioxide. तो आँच बुझाने के, आग बुझाने के काम आएगा। फायर एक्सटिंग्विशर मतलब आग बुझाने के काम आएगा। कौन? Carbon dioxide. उसके बाद आता है ऑर्गन। ऑर्गन एक इनर्ट गैस है, कम रिएक्टिव गैस है। ओके, इन इलेक्ट्रिक बल्ब, कभी आपने बल्ब फोड़ा है? बल्ब फोड़ते ही उसमें से एक गैस बाहर निकलता है, and that gas is argon. कौन सा गैस होता है वो? Argon. Okay, fifth one helium. Helium कहां पर होता है? ऑब्टेनिंग लो टेम्परेचर, कम टेम्परेचर ऑब्टेन करने के लिए, जनरेटिंग लिफ्ट इन एयरशिप, मतलब शिप जो ऊपर उड़ती है, ऊपर उड़ाई जाती है, उसमें हेलियम का मदद हो जाती है। ओके, तो कम टेम्परेचर करने के लिए या, अ, लिफ्ट करने के लिए, ऊपर उठाने के लिए हेलियम का यूज होता है। Sixth one neon. Neon, neon कहां पर होता है? डेकोरेटिव लाइट, जो लाइट, लाइटिंग लगी हुई होती है ना, उसमें इसका यूज होता है। स्ट्रीट लाइटिंग, ओके, फॉरेन में चले जाओ, रास्ते से एक डेकोरेटिव, एक मस्त लाइटिंग लगी हुई होती है, that lighting is made up of neon bulbs बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? Neon bulb. उसके बाद क्रिप्टन बल्ब्स होते हैं, फ्लोरोसेंट ट्यूब। फ्लोरोसेंट ट्यूब मतलब घबराना नहीं, अपनी जो ट्यूब लाइट होती है that is nothing but fluorescent tube, उसको फोड़ना, उसके अंदर से गैस बाहर निकलेगा, that is nothing but krypton. और फाइनली आता है xenon, xenon, xenon flash photography, तो फोटोग्राफी में इसका यूज होता है, फ्लैश फोटोग्राफी में इसका यूज होता है। So these are the uses of constituent, uh, gases या constituent parts of the air, constituent parts of the air. ठीक है, अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट रोल ऑफ एटमॉस्फेयर।
तो रोल क्या है एटमॉस्फेयर का, ठीक है, समझना। Sustaining life on the world, living world, living world. आदमी जिंदा क्यों है? Because of respiration, और रेस्पिरेशन ऑक्सीजन के सिवाय नहीं हो सकता, और ऑक्सीजन कहां पर होता है? Air में होता है। तो जिंदा रहना है तो Air की जरूरत होगी, एटमॉस्फेयर की जरूरत होगी, Air की जरूरत होगी या ऑक्सीजन की जरूरत होगी। ओके, अब light and heat of sun can reach the earth surface, ठीक है। इमेजिन करो, इमेजिन करो this is the earth, ये हमारा अर्थ है, हाँ, this is the earth, okay, और ये हमारा सन है, ये हमारा सन है, बराबर, this is the सन, सूरज है ये। तो ये सनलाइट अर्थ तक पहुंचने का कारण ये है, ये एटमॉस्फेयर, यहां से यहां तक का ये एटमॉस्फेयर, ठीक है। This atmosphere is responsible for, uh, ये जो हीट जा रही है सन तक जा रही है, सन के या फिर अर्थ पे टिकी हुई है, अर्थ पे गर्म माहौल क्यों है? Because ये एटमॉस्फेयर ने उसको पकड़ रखा है, ठीक है। तो हीट जो है, लाइट और हीट इसमें से जा रही है because of atmosphere, atmosphere की वजह से जा रही है। ओके, उसके बाद preventing of harmful element from reaching up to the earth, hence acts as a filter. अब ये जो है फिल्टर का काम करता है। अब फिल्टर की बारी आ गई तो एक चीज मैं आपको बता दूं, अर्थ से 23 किलोमीटर पर एक फिल्टर लगा हुआ है, 23 किलोमीटर तक, हाँ, ऐसा पूरा गोल होता है, हम सिर्फ ये साइड बता रहे हैं, 23 किलोमीटर तक, हाँ, अर्थ सरफेस से 23 किलोमीटर पे एक फिल्टर बैठा हुआ है, और वो फिल्टर है कुछ गैस का, कुछ गैस का, that gas is ozone. क्या? और ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, याद रखना, ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, आप कंफ्यूज मत होना, ओ, ओ टू और ओ थ्री में। ये ऑक्सीजन का एटम है, atom of oxygen, atom of oxygen, ठीक है। और ये ओ टू क्या है? Molecule of oxygen, molecule of oxygen, and O three is not oxygen, O three is ozone, special compound ozone. अब क्या होता है, ये अर्थ में सन जब लाइट इमिट करता है तो इसमें ये क्या करता है, कुछ हार्मफुल रेडिएशंस छोड़ता है, इसको बोलते हैं UV light. UV light, UV light मतलब अल्ट्रावायोलेट लाइट। क्या? Ultraviolet light. अगर ये लाइट आदमी के स्किन पे गिरेगी तो ये कार्सिनोजेनिक होती है, इसकी वजह से कैंसर हो सकता है। क्या हो सकता है? कैंसर हो सकता है। तो ये ओजोन लेयर का काम क्या होता है, ये लाइट को ये आगे पास होने नहीं देता, इसको ये एब्सॉर्ब कर लेता है, यहीं पर एब्सॉर्ब हो जाएगी, यहीं पर एब्सॉर्ब हो जाएगी, यहीं पर एब्सॉर्ब हो जाएगी। तो ये जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट लाइट है ये आगे जाएगी क्या? नहीं। अर्थ तक पहुंचेगी क्या? नहीं। तो ये फिल्टर का काम करेगा। अगर ये, अगर ये ओजोन नहीं होता, ये एटमॉस्फेयर नहीं होता, तो ये लाइट जैसे क्या वैसा अर्थ पे पहुंच जाती है, और जैसे ही अर्थ पे पहुंचती हमारे स्किन के ऊपर जब गिरती तो हमें कैंसर हो जाता और हम सर्वाइव कर सकते क्या? नहीं। तो एटमॉस्फेयर क्या करता है? फिल्टर का काम करता है। और बेस्ट फिल्टर कौन है? ओजोन का लेयर। आगे पढ़ेंगे डिटेल में। और हाँ, प्रोडक्शन ऑफ फॉग, फॉग समझते हो ना? ओके, फॉग, क्लाउड, अबर आ जाना, स्नोफॉल होना या पानी गिरना, ये सारी चीजें किस वजह से हो जाती है? एटमॉस्फेयर की वजह से हो जाती है। So these are the important role of atmosphere.
तो आइए अब Air पोल्यूशन पढ़ते हैं। Air पोल्यूशन मतलब हवा प्रदूषण, हवेचे प्रदूषण, ठीक है। तो कुछ अनवांटेड सब्सटेंस, कुछ पॉइजनस, कुछ डेंजरस जो ह्यूमन हेल्थ के लिए डेंजरस होते हैं, हार्मफुल होते हैं, हैजर्डस होते हैं, ऐसे सब्सटेंस अगर आप Air में रिलीज करोगे तो Air पोल्यूशन हो जाएगा। तो ऐसे सब्सटेंस कहाँ प्रोड्यूस होते हैं? इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री में क्या होता है? धुआँ बाहर निकलता है। इनकम्प्लीट कंबशन हुआ कि उसमें से nitrogen dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, ऐसे हार्मफुल गैसेस निकलते हैं जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। उसके बाद ऑटोमोबाइल्स, स्वयंचलित वाहन जो खुद से चलते हैं, इंजन वाले व्हीकल्स जिसमें से धुआँ बाहर निकलता है, तो ये पॉइजनस गैसेस हवा में रिलीज करते हैं, जिस वजह से Air पोल्यूट हो जाता है, उसको Air पोल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। तो समझना, व्हेन, देख लो डेफिनेशन इसकी, व्हेन हार्मफुल सब्सटेंस, नुकसान देने वाले सब्सटेंस प्रोड्यूस्ड थ्रू कंबशन, तो कहां से प्रोड्यूस होते हैं? कंबशन से। कंबशन करने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड 100% प्रोड्यूस हो जाएगा, ओके। तो कार्बन डाइऑक्साइड भी अगर आप Air में रिलीज करोगे तो पोल्यूशन होगा। आर रिलीज्ड इनटू Air, अगर हवा में रिलीज कर दिए, आप कारखानों में से, इंडस्ट्री में से निकलने वाला धुआँ कहां छोड़ते हैं? Air में छोड़ते हैं, एटमॉस्फेयर में छोड़ते हैं। इट कॉजेस, चे कारण, कॉजेस मतलब जिसके वजह से होना, Air पोल्यूशन, तो इसके वजह से क्या हो जाता है? Air पोल्यूशन होता है। Air पोल्यूशन कहां से होता है? जब हम किसी इंडस्ट्री में का धुआँ हवा में छोड़ देते हैं तो उसमें हार्मफुल गैसेस, डेंजरस गैसेस हवा में मिक्स हो जाते हैं, तो उस वजह से Air पोल्यूशन होता है। पॉल्यूटेंट्स लाइक, अब पॉल्यूटेंट, पोल्यूशन किस किस की वजह से होता है? Smoke disturb the balance between constituent of the air which in turn causes harmful effect on living organism. तो अब अगर ये हार्मफुल चीजें हमने हवा में छोड़ दी तो पहले जो हवा का कंस्टिट्यूएंट घटक हमने सीखे कि भाई उसमें कौन-कौन से प्रोपोर्शन में क्या-क्या होना चाहिए, तो वो डिस्टर्ब हो जाएगा। अगर वो डिस्टर्ब हो गया तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो प्रोसेस होती है रूटीन, वो डिस्टर्ब हो जाएगी। फिर आदमी को दमे टाइप बीमारी हो जाएगी, रेस्पिरेटरी सिस्टम की, सांस लेने में तकलीफ होना या ऐसी बीमारियां उसको हो सकती है, ठीक है। अब उसके बाद cause of air pollution, air pollution क्यों होता है? कॉज्ड बाय व्हीकल्स। अब जो भी देखो सबके पास फोर व्हीलर है, टू व्हीलर है, सब चला रहे हैं, डीजल डाल रहे हैं, उसको जला रहे हैं, उसमें से धुआँ बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो ये, अ, व्हीकल्स की वजह से हो रहा है। Industry is very very major reason for air pollution. Industry में जो कुछ भी धुआँ निकलता है वो हवा में छोड़ दिया जाता है directly. Other sources where incomplete combustion takes place, ऐसा कुछ भी जहाँ पर इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है, जैसे फॉरेस्ट फायर, जंगल में आग लग जाना, जंगल में आग लगी उसमें से जो धुआँ निकल रहा है, दैट धुआँ is producing the air pollution, okay. उसके बाद air pollution is increasing day by day, दिन ब दिन क्या होते जा रहा है, इंडस्ट्री बढ़ते जा रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन होते जा रहा है, फॉरेस्ट कट होते जा रहे हैं, तो इस वजह से Air पोल्यूशन बढ़ते जा रहा है। तो बेसिकली Air पोल्यूशन हो क्या रहा है, Air का जो बेसिक कंस्टिट्यूएंट है, बेसिक घटक है उसके, उसको चेंज कर देना और कुछ डेंजरस गैसेस उसके अंदर इनहेल करना छोड़ देना, that is called as air pollution, okay, हवा प्रदूषण, ओके।
तो हार्मफुल Air पॉल्यूटेंट्स, तो नुकसानदेह Air पॉल्यूटेंट्स कौन कौन से होते हैं? Nitrogen dioxide, very harmful, nitrogen dioxide, इसका नाम क्या है? नाइट्रोजन डाई मतलब दो ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, ये कार्बन डाइऑक्साइड, डाई मतलब दो, कार्बन डाइऑक्साइड, ये कार्बन मोनोऑक्साइड, मोनो मतलब एक, कार्बन मोनोऑक्साइड, और सूट पार्टिकल्स, धूलीचे कण, सूट पार्टिकल्स, तो ये क्या है? हार्मफुल होते हैं। ये क्या होते हैं? हार्मफुल होते हैं। समझ गया? इतना लिख लो आप यहाँ, इसके लिए मुझे एक डायग्राम बनानी है, इसलिए मुझे मेटना पड़ेगा, रब करना पड़ेगा। लिख लिया आपने Air पॉल्यूशन। तो Air पॉल्यूशन मतलब ऐसे अनवांटेड सब्सटेंस जो कि हार्मफुल होते हैं या डेंजरस होते हैं, इनको हवा में रिलीज करना, इसको बोलते हैं Air पॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? Air pollution. अब Air पॉल्यूशन के बाद हमें एक लेयर पढ़ना है, that layer is ozone layer. कौन सा लेयर? ओजोन लेयर, ठीक है। तो मैं डिटेल डायग्राम बनाऊंगा, आराम से समझना। इमेजिन करो, इमेजिन करो ये अर्थ है, चलो अर्थ को ग्रीन से बनाते हैं, हाँ। Suppose this is the earth, ठीक है, ये अर्थ है, ओके। तो अर्थ के सराउंडिंग में पहला लेयर ट्रोपोस्फियर, ठीक है ना, ट्रोपोस्फियर, ट्रोपोस्फियर के बाद स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर के बाद मेसोस्फियर, मेसोस्फियर के बाद आयनोस्फीयर, आयनोस्फीयर के बाद सारा इसके आगे का पूरा एक्सोस्फीयर होता है। क्या होता है? एक्सोस्फीयर, ओके। तो ये क्या है? स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फियर, आयनोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, और सबसे पहला लेयर एक्सोस्फीयर, ये आयनोस्फीयर, this is ionosphere, इसके आगे का एक्सोस्फीयर, ये मेसोस्फियर, ये स्ट्रेटोस्फियर, ये ट्रोपोस्फियर। पहला लेयर कौन सा? ट्रोपोस्फियर, ठीक है। तो सारी हवा तो इसमें ही होती है ना, इसमें ही होती है, ठीक है। तो अब क्या होता है, अर्थ से 23 किलोमीटर तक, अब ये लेयर कहां तक है? 12 किलोमीटर तक है। कहां तक है? 12 किलोमीटर तक, 12 किलोमीटर तक, ओके। तो स्ट्रेटोस्फियर के अंदर, ओके, कहां पर? स्ट्रेटोस्फियर। अब ये 12 से 50 तक स्ट्रेटोस्फियर होता है। क्या? 12 से 50 तक। अब ये चीजें ट्वेल्थ में है आपको, हाँ? 12 से 50 किलोमीटर तक स्ट्रेटोस्फियर होता है। 50 से आई थिंक 80, ओके, देख लेना नेट पे एक बार, 80 किलोमीटर तक, ओके, 80 से कुछ है फिर आगे, हाँ, देख लेना। तो अर्थ से लगभग मेरे हिसाब से 23 किलोमीटर पे, हाँ, 23 किलोमीटर पे, 23 किलोमीटर का है ये, हाँ, 23 किलोमीटर का स्ट्रेटोस्फियर के अंदर 23 किलोमीटर पे एक लेयर है, 23 किलोमीटर पे एक प्रोटेक्टिव लेयर है जो स्ट्रेटोस्फियर के अंदर होता है, एक प्रोटेक्टिव लेयर होता है, ऐसे ये प्रोटेक्टिव लेयर है। This protective layer is made up of compound called ozone. ये किससे बना हुआ है? ओजोन से। और ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है? O three. क्या होता है? O three, ठीक है ना। तो स्ट्रेटोस्फियर के अंदर, स्ट्रेटोस्फियर के अंदर एक प्रोटेक्टिव लेयर बना हुआ है जो 23 किलोमीटर तक है, लोअर पार्ट में, स्ट्रेटोस्फियर के लोअर पार्ट में एक प्रोटेक्टिव लेयर बना हुआ है ओजोन का। अगर, अगर इस पे सन, सन, ये सन है सपोज, हाँ, सन, सूरज, ये सन से निकलने वाली सनलाइट है, ठीक है, ये सनलाइट है, ये सनलाइट है, this is the sunlight, this is the sunlight, okay, ये सनलाइट है, ओके, ये ऐसी अर्थ तक पहुँच रही है। लेकिन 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 अर्थ क्या कर, सन क्या करता है, कुछ हार्मफुल रेडिएशंस भी इमिट करता है, कुछ हार्मफुल लाइट भी इमिट करता है। इसको बोलते हैं हम अल्ट्रावायलेट लाइट या यूवी लाइट। क्या बोलते हैं? यूवी लाइट। और ये यूवी लाइट कार्सिनोजेनिक होती है। कार्सिनोजेनिक मतलब कैंसर प्रोड्यूसिंग, कार्सिनोजेनिक होती है। अगर ये ह्यूमन बॉडी पे गिर गई तो हमें कैंसर हो जाएगा। तो अब ये, ये इसका काम क्या है, ओजोन का काम क्या है, इसको एब्सॉर्ब कर लेना, इसको आगे जाने देना, क्या अर्थ तक पहुँचने देना क्या नहीं, ये आप यहाँ पर हो, ठीक है। तो ये जो ओजोन है, ओजोन देवता आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, किससे, ये एब्सॉर्ब कर ले रहा है, ये पूरा जो अल्ट्रावायलेट लाइट आ रहा है उसको एब्सॉर्ब करने का काम, ये फिल्टर का काम कौन कर रहा है, ओजोन कर रहा है। लेकिन, लेकिन आजकल पोल्यूशन बहुत हो रहा है, पोल्यूशन बहुत हो रहा है, एसी का यूज ज्यादा हो रहा है, रेफ्रिजरेटर का यूज ज्यादा हो रहा है। तो एसी और रेफ्रिजरेटर में से, एसी और रेफ्रिजरेटर में से, रेफ्रिजरेटर मतलब फ्रिज, कुछ गैसेस बाहर निकलते हैं, जैसे कि C C L four, carbon tetra मतलब चार, mono di tri tetra, mono मतलब एक, डाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन, टेट्रा मतलब चार, कार्बन टेट्राक्लोराइड, क्लोरीन है यहाँ, कार्बन टेट्राक्लोराइड, या फिर, या फिर C C L two F two, fluorochlorocarbon, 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 okay, या क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऐसे बोल सकते हो, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये ऐसे कंपाउंड बाहर निकलते हैं, किसमें से, एसी और रेफ्रिजरेटर में से। तो ये क्या करेंगे, ये कंपाउंड क्या करेंगे, ओजोन के लेयर को खा जाएँगे, डिप्लेट कर देंगे। तो अगर ओजोन का लेयर ऐसे डिप्लेट हो गया, ऐसे डिप्लेट हो गया, तो क्या हो जाएगा, ये जो हार्मफुल रेडिएशन है, ये जो हार्मफुल रेडिएशन है अर्थ सरफेस पे आ जाएँगे, फिल्टर निकल जाएगा ना। तो अर्थ सरफेस पे अगर आ गए तो it will be very dangerous for living organism, living organism के लिए बहुत डेंजरस हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा ना हो, लोगों को अवेयर करे, इसलिए 16 सितंबर अभी आने वाला है, 16 सितंबर ओजोन प्रोटेक्शन डे के तौर पर मनाया जाता है। समझ में आया, ये लॉजिक है। अब देखो कैसा लॉजिक है। In lower part of stratosphere, जो दूसरा लेयर है ना, पहला है ट्रोपोस्फियर, दूसरा स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर के लोअर पार्ट में there is a layer of ozone, यहाँ पर एक लेयर है किसका, ओजोन का। अब ये ओजोन का काम क्या है, ozone prevent harmful ultraviolet rays, जो सूरज, ये सन है, जो सूरज से हार्मफुल, नुकसानदेह, नुकसानदेह हार्मफुल होते हैं, या हार्मफुल जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस है from sun on reaching the earth, तो जमीन पे आने से उनको रोकता है, उनको एब्सॉर्ब कर लेता है। अगर होगा तो, डिप्लेट नहीं हुआ तो उनको एब्सॉर्ब कर लेगा, ठीक है। अब दिन पे दिन क्या हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ते जा रहा है, तो ओजोन का लेयर डिप्लेट होते जा रहा है, कम होते जा रहा है, ठीक है। तो nowadays, nowadays harmful chemical such as carbon tetrachloride, उसका फॉर्मूला देख लो, carbon tetrachloride, carbon tetrachloride and क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इनको फ्रेऑन भी बोलते हैं, याद रखना ट्वेल्थ में है आपको ये, क्या बोलते हैं? फ्रेऑन्स। क्या बोलते हैं? फ्रेऑन्स। क्या बोलते हैं? फ्रेऑन्स। तो रेफ्रिजरेटर और एसी में से जो बाहर निकलता है उनको बोलते हैं फ्रेऑन्स, ऐसे कंपाउंड। तो कैन डिस्ट्रॉय ओजोन लेयर, ये क्या कर रहे हैं? ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। सो दीज गैसेस, ये जो गैसेस है are used in air conditioner and refrigerator. ये गैस कहां पर यूज होते हैं? आप बोलते हैं ना, अ, फ्रिज काम ही नहीं कर रहा, फ्रिज का गैस खत्म हो गया, कौन सा गैस होता है? यही गैस होती है उसमें। तो ये जो गैसेस होते हैं रेफ्रिजरेटर में यूज होते हैं, they are very harmful, they depleting the ozone layer. और ये पूरा डिप्लेट अगर हो गया और वो अपने अर्थ पे आ गया तो राम नाम सत्य है। ओके, उसके बाद ozone protection day, ozone protection day, तो इसी वजह से मे बी पॉसिबिलिटी आगे की, अ, जो डिजास्टर है या जो कुछ भी आप में आपत्ति आने वाली है अर्थ पे, उसको टालने के लिए 16 सितंबर को, 16 सितंबर को एवरी ईयर, हर साल ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरे दुनिया में सेलिब्रेट किया जाता है ओजोन प्रोटेक्शन डे के तौर पर, ओजोन प्रोटेक्शन डे के तौर पर। तो सारी जगह नोटिफिकेशन चला जाएगा आज ओजोन प्रोटेक्शन डे है, ओजोन प्रोटेक्शन डे है, तो लोग बोलेंगे ये कौन सा डे है, फिर डिस्कशन होगा ना कि ऐसा ऐसा लेयर है भाई, ये एसी में और रेफ्रिजरेटर में जो हम गैस यूज कर रहे हैं उस वजह से वो डिप्लेट हो रहा है, अगर पूरा अगर डिप्लेट हो गया तो it will be very dangerous for human being. तो आ-, आदमी अवेयर हो सकता है, ठीक है ना, अवेयर करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए क्या किया जाता है, उसको 16 सितंबर को ओजोन, ओजोन डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। तो ozone is a very important layer. अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स शुरू करते हैं जिसका नाम है वाटर। चलो अब हवा का तो ठीक था, लेकिन वाटर के बिना तो हम जी ही नहीं सकते, हवा के बिना भी नहीं जी सकते, लेकिन पानी के बिना भी हम जी नहीं सकते। ओके, तो देख लो, water is needed for survival of living organism. कोई रॉकेट साइंस नहीं है, पानी की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, विदाउट पानी हम जी नहीं सकते। अमाउंट ऑफ वाटर, अब कितना पानी लगता है, amount of water needed for organism depends on size of its body. उसके बॉडी का क्या साइज है इस पे डिपेंड करेगा उसको कितना पानी लगता है। जैसा ऊंट, हाँ, पांच पचास लीटर एकदम पी सकता है, हाथी बहुत पानी पी सकता है, उतना पानी हमें लगता है क्या नहीं, बिकॉज हमारी बॉडी उतनी बड़ी है क्या नहीं। अब मूंगी, ये छोटे छोटे इंसेक्ट होंगे, इनको तो बहुत कम पानी लगेगा। तो जितनी ज्यादा बड़ी बॉडी उतना ज्यादा आपको पानी लगेगा, ठीक है। For example, for example for smooth functioning of our body, हमारे बॉडी के स्मूथ फंक्शनिंग के लिए we require 3 to 4 litre. अब डॉक्टर बोलते हैं 7 से 8 लीटर पियो, लेकिन मिनिमम ऑफ वाटर डेली, तो 3 से 4 लीटर कम से कम पीना पड़ेगा, इससे कम पियोगे तो उसके डेंजरस इफेक्ट होंगे आपके बॉडी पे, अच्छे इफेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। अब कैसे बनता है पानी? हाइड्रोजन की रिएक्शन अगर ऑक्सीजन के साथ होगी, मतलब हाइड्रोजन को डायरेक्टली आप बर्न करोगे तो पानी बन जाएगा। जैसे कि पानी का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, क्या होता है? एच टू ओ। अब हाइड्रोजन को बर्न करना मतलब एच टू के अंदर अगर आप ऑक्सीजन डाल दोगे तो क्या मिल जाएगा? एच टू ओ, क्या मिल जाएगा? पानी मिल जाएगा, ठीक है। अब इसकी बैलेंसिंग होती है, ये 2 लेना पड़ता है, ये 2, तो ये भी 2 हो जाता है, ठीक है, वो अलग बात रही। लेकिन हाइड्रोजन को अगर आप बर्न करोगे तो क्या मिलेगा? पानी। और पानी का फॉर्मूला क्या होता है? H two, hydrogen dioxide, hydrogen dioxide, okay.
Water available in nature in all three state, पानी तीनों स्टेट में अवेलेबल है। पानी आपको सॉलिड फॉर्म में मिलेगा, पानी आपको लिक्विड फॉर्म में मिलेगा, पानी आपको गैस फॉर्म में मिलेगा। ओके, तो सॉलिड फॉर्म में क्या है? आइस, अंटार्कटिका में चले जाओ पूरा बर्फी है। लिक्विड लेक, समंदर, इसमें सारा लिक्विड है। ओके, और गैस स्टीम, हवा में स्टीम होती है ना, पानी के वेपर्स प्रेजेंट है, तो पानी तीनों स्टेट में अवेलेबल है। ओके, तो पानी कैसे होता है? कलरलेस, इसको कोई कलर नहीं होता। ओडरलेस, इसका स्मेल भी नहीं होता। टेस्टलेस, इसको कोई टेस्ट भी नहीं होता, मीठा खट्टा ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो water is colourless, odourless and tasteless. और क्या है? लिक्विड। नॉर्मली क्या होता है ये? Liquid. NTP, normal temperature pressure पे उसकी स्टेट क्या होती है? लिक्विड। तो colourless, odourless and tasteless liquid. Water क्या है? कलरलेस, कलर ना है, ना उसको टेस्ट है, ना उसको कोई स्मेल है, तो कलरलेस, ओडरलेस और स्मेललेस, टेस्टलेस लिक्विड है। Okay, since many substance can dissolve in water, लगभग सारे ही सब्सटेंस पानी में पिघल जाते हैं। शक्कर पानी में पिघलती है, नमक पानी में पिघलता है, नींबू पानी में पिघलता है, नॉर्मली सारी चीजें पानी में पिघलती है, इसीलिए पानी को बोला जाता है यूनिवर्सल सॉल्वेंट। क्या बोला जाता है? Universal solvent. देखो कुछ चीज धोनी है तो आप क्या यूज करते हो? पानी। क्यों यूज करते हो? बिकॉज जो धो रहे हो आप, चीखल चिखल धो रहे हो, कुछ धोना चाहते हो आप, तो पानी से धोगे, तो बिकॉज पानी में सारी चीजें ऑलमोस्ट पिघलती है, तो पानी में ऑलमोस्ट सारी चीजें पिघलती है, इसलिए पानी को क्या बोला जाता है? यूनिवर्सल सॉल्वेंट। कौन सा सॉल्वेंट? यूनिवर्सल सॉल्वेंट। ठीक है। High proportion of water is present in blood. तो ह्यूमन ब्लड में बहुत ज्यादा प्रोपोर्शन में ब्लड, अ, पानी होता है, बहुत ज्यादा प्रोपोर्शन में प्ला-, पानी होता है, उसको प्लाज्मा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्लाज्मा। तो ब्लड में, ब्लड में दो चीजें होती है, एक तो प्लाज्मा और दूसरा आरबीसी, मतलब रेड ब्लड सेल, जिसकी वजह से ब्लड, अ, रेड कलर का दिखता है। लेकिन पा-, ब्लड में बहुत ज्यादा क्वांटिटी में पानी होगा, उसको हम प्लाज्मा बोलते हैं। और, और एनिमल में और सैप, सैप मतलब क्षार। प्लांट में क्या होता है? क्षार होते हैं ना, क्षार, मिनरल क्षार। ओके, तो सैप में भी बहुत ज्यादा प-, अमाउंट का पानी होता है, पानी बहुत ज्यादा होता है। तो एनिमल बॉडी में भी बहुत ज्यादा पानी होता है और प्लांट बॉडी में भी बहुत ज्यादा पानी होता है। एनिमल बॉडी में कहाँ होता है? ब्लड के अंदर, और उसको बोलते हैं प्लाज्मा। और प्लांट बॉडी में कहाँ होता है? सैप में, सैप मतलब क्षार। ओके, अब उसके बाद it is said that water is life, ऐसे बोला जाता है कि पानी लाइफ है, जल जीवन है। जल जीवन है क्यों? Because no living organism can survive without water. कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म बिना पानी के जी नहीं सकता, इसलिए ऐसे बोला जाता है कि जल जीवन है, water is life. Why? Because nobody can survive without water. बिना पानी के कोई जी नहीं सकता, इसलिए जल जीवन है ऐसा बोला जाता है। For drinking purpose very small quantity of water left on the earth. अभी हमने बोला था कि 71% earth surface is occupied by the water, but that water is sea water, ocean water, and that is salty. उसको हम पी सकते हैं क्या? पी नहीं सकते। तो पीने लायक पानी बहुत कम बचा है अर्थ सरफेस पे। अर्थ सरफेस पे पीने लायक पानी, मीठा पानी जिसको हम बोलते हैं, बहुत कम बचा है। ओके, तो नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर कौन कौन से जो नेचर, नेचर में मिलते हैं? वो स्ट्रीम, स्ट्रीम यानी छोटी नदी, प्रवाह, छोटी नदी, रिवर्स, नदी, पॉन्ड्स, डबका, स्प्रिंग, झरे, ओके, लेक, तालाब। तो ये चीजें हैं नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर। अब मैन मेड सोर्सेस, वेल, बौड़ी खोदते हैं ना हम, वेल, विहीर, बौड़ी खोद देना, बोरवेल, बोर गिराते हैं हम, बंड्स, बाँध, बाँध, बाँध। तो अब वाटर साइकिल पढ़ते हैं। वाटर साइकिल कैसे होती है देख लो, हमने पहले ही देखा है कि जो अर्थ का 71% सरफेस है वो वाटर ऑक्यूपाइड है, लेकिन all the water is not drinkable और यूजेबल, मीठा पानी नहीं है, वो ओशन होता है, खारा पानी होता है। तो because of sons heat, सूरज की हीट के वजह से वो पानी का इवेपोरेशन होता है। इवेपोरेशन मतलब उसकी स्टीम बनती है। अब स्टीम तो सिर्फ प्योर वाटर की बनेगी ना, उसमें के साल्ट की थोड़ी स्टीम बनेगी, तो पानी सारा इवेपोरेट होके ऊपर चला जाएगा। ऊपर जाने के बाद वो ठंडा होगा, ठंडा होके उसका, अ, ढग बन जाएगा, ओके, उसका अबर बन जाएगा और वो पानी के फॉर्म में नीचे गिर जाएगा। And that is, uh, drinkable water, वो मीठा पानी। इसको ही क्या बोलते हैं? वाटर साइकिल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Water cycle. ओके, तो all the water on earth, सारा पानी कहाँ से आता है? Is regulated through water cycle. किससे रेगुलेट किया जाता है? वाटर साइकिल से। किससे? वाटर साइकिल से, जो अभी मैंने आपको बताया उससे ही रेगुलेट किया जाता है। अब क्या होती है वाटर साइकिल? ओशन वाटर मतलब जो सागर समंदर है, ओशन वाटर इवेपोरेट, इवेपोरेट होना मतलब लिक्विड का गैस बनना या लिक्विड का स्टीम बनना। ओके, तो ओशन का पानी इवेपोरेट हो जाता है because of sons heat. किस वजह से? सूरज की हीट की वजह से, सूर्याची उष्णतेमुळे, सूरज की हीट की वजह से। This water vapours condense, condense मतलब ठंडे होना, नजदीक आना। ओके, अब देखो पानी का स्टीम बना तो फैलना, फैल गया, वो एक्सपांड हो गया, और फिर ऊपर जाने के बाद स्टीम का फिर से पानी कब होगा? कंडेंस होने के बाद। तो कंडेंस होना मतलब ठंडा होना, condense after reaching the sky, जब स्काई में चला गया, ओके, ऊपर चला गया तो ठंडा हो गया, and fall back on the earth in the form of rain, तो पानी बनकर वो नीचे गिरेगा। देख लो, सूरज के हीट के वजह से ओशन का पानी इवेपोरेट होगा, लिक्विड का गैस होगा, ये गैस ऊपर जाएगा, ये स्टीम ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद स्टीम ठंडा होगा, ठंडा होके कंडेंस होगा, कंडेंस होके नजदीक आएगा और नजदीक आने के बाद फिर से पानी होके रेन के फॉर्म में नीचे गिरेगा। फिर rain water, rain water creates fresh water sources on the earth. Fresh water sources मतलब ड्रिंकेबल, अब ये पानी मीठा होता है, पीने के लिए 100% अच्छा होता है, ठीक है। अब देख लो अनकंट्रोल्ड यूज ऑफ वाटर। अब ये अनकंट्रोल्ड यूज ऑफ वाटर होने का एक ही कारण है, that is uncontrolled population, ठीक है ना। आजकल लोगों को कुछ काम नहीं रहा, तो इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, लोक संख्या वाढने, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, अब पॉपुलेशन बढ़ी तो इंडस्ट्री बड़ी बनाने पड़ी, because, अ, उतने बड़े पॉपुलेशन के जो डेली नीड्स है उसको हम कंप्लीट करना पड़ेगा ना, ज्यादा क्लॉथ लगेंगे, ज्यादा शेल्टर लगेंगे, तो क्लॉथ इंडस्ट्री बढ़ गई, फिर, अ, पावर प्लांट बढ़ गए, ठीक है ना। तो इस तरह से increasing population, increasing industry and farming, खेती भी बढ़ानी पड़ेगी, खाना पड़ेगा ना उनको कुछ। ऑल आर रिस्पॉन्सिबल, ये तीन कारण है, पॉपुलेशन बढ़ना, इंडस्ट्री का बढ़ना और खेती ज्यादा करना, खेती को भी पानी लगता है, responsible for excessive use of water. यहां पर क्या होता है, लिमिट से ज्यादा पानी का यूज होता है। वाटर सारसिटी, ओके, मतलब पानी टंचाई, पानी की कमतरता, ओके, पानी कम गिरना, वाटर सारसिटी मतलब टंचाई। Water scarcity is thus a grave problem, बहुत बड़ी समस्या है। पानी टंचाई एक बहुत बड़ी समस्या है। पॉपुलेशन बढ़ते जा रही है, पॉपुलेशन के डिमांड को पूरा करने के लिए इंडस्ट्री बनाना पड़ रहा है, फार्मिंग ज्यादा करना पड़ रहा है, इस वजह से पानी का ज्यादा यूज होगा और पानी टंचाई की बहुत बड़ी डेंजरस प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ेगा। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वाटर के बारे में समझते हैं। Important facts about the water, water के बारे में कुछ important factor. Water should be used sparingly, मतलब स्पेरिंगली मतलब कमी प्रमाणात, कम प्रपोर्शन में उसको यूज करना पड़ेगा। है कितना भी पानी फेंक रहे हो ऐसे नहीं करना, वाटर को एक लिमिटेड प्रपोर्शन में आप यूज करना, हो सके उतना काट कसर से उतना लिमिटेड यूज करो, ज्यादा एक्सेसिव यूज मत करो। By blocking the water it can be, uh, percolated in the ground. शोष खड्डे का आइटम मालूम है क्या आपको? जो आपका, ए, सांड पानी होता है या घर का एक्स्ट्रा पानी होता है, वो क्या खड्डे में लेके जाके छोड़ देते हैं और वहां पे वो परकुलेट होता है, जमीन के अंदर चला जाता है, इससे जमीन का पानी का लेवल बढ़ेगा। पहले कहीं पर भी बोर मारो पानी लगता था, लेकिन अभी लग रहा है क्या नहीं, तो जमीन में का पानी खत्म होते जा रहा है ना। तो इसका एक बेस्ट सोल्यूशन क्या है, हम जो पानी फेंक देते हैं, मतलब बाथिंग के बाद हमारा जो घर का एक्स्ट्रा पानी होता है, खराब पानी, वो पानी को जमीन में खड्डा करके अंदर उसको परकुलेट होने देना, अंदर जाने देना, इससे क्या होगा, पानी का लेवल बढ़ जाएगा। ठीक है, तो rain water harvesting, okay, rain water harvesting बहुत इंटरेस्टिंग होता है। पानी के ऊपर से जो, अ, आपके टीन होते हैं या स्लैब होता है, स्लैब का जो पानी गिरता है उस पानी को एक खड्डे में ले जाके छोड़ देना और उसमें, अ, परकुलेट होने देना, जमीन के अंदर जाने देना, या किसी, अ, वेल के अंदर छोड़ देना, अ, बौड़ी के अंदर छोड़ देना। स्टोरिंग वाटर, स्टोरिंग वाटर, पानी को जमा करके रखना। वो आमिर खान ने ये निकाला था स्कीम, ओके, क्या थी यार वो, जगह जगह पर खड्डे करके पानी को परकोलेट कराया जा रहा था, ठीक है ना। Is the most important ways to solve problem of water scarcity, मतलब पानी टंचाई, सारसिटी मतलब टंचाई, ओके, मतलब पानी की जो कमतरता है अगर आपको वो कम करना होगा, उसके ब-, प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। जो, अ, पानी गिरा तो उसको अड़ा के रखो, उसको जमीन के अंदर मुरने के लिए, झिरपने के लिए मजबूर करो, खड्डे करो, खड्डे के अंदर पानी, अ, झिरपने दो, परकुलेट होने दो, इससे क्या होगा, जमीन का वाटर लेवल बढ़ जाएगा। ओके, तो स्टोर्ड वाटर जो होता है does not become stale. Stale मतलब ये कभी बासी नहीं होता, शिळा, शिळा इन मराठी शिळा नहीं होता, इन हिंदी बासी नहीं होता है, कभी भी बासी होता है क्या? नहीं, मतलब जैसे अनाज खराब हो जाता है, आज का हम कल खाते हैं क्या? नहीं खाते। फ्रिज में रख के फिर भी एक दिन तक खा सकते हो, आठ दिन तक खा सकते हो क्या? नहीं। ऐसे पानी को कितने भी दिन स्टोर करके रखो बासी होता है क्या? नहीं। पानी एक ऐसा सब्सटेंस है जिसको कलर है ना रंग है ना टेस्ट है, तो इसलिए वो बासी नहीं होता, उसमें खराब होने जैसा कोई कैरेक्टरिस्टिक्स ही नहीं है, इसलिए हमेशा पानी की तरह रहना, ठीक है ना। तो ये कभी बासी नहीं होता। तो it should be reused wherever possible, जब भी पॉसिबल हो तो इसका रीयूज पॉसिबल होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है पानी के बारे में, ये कभी भी बासी नहीं होता, शिळा नहीं होता।
अब Air और Water के बाद तीसरा Natural Resources है लैंड, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसपे हम रहते हैं। लैंड मतलब जमीन। ओके, अब जीने के लिए जितना हमें Air की जरूरत है, जितना हमें पानी की जरूरत है, तो शेल्टर के लिए लैंड भी लगेगा ना यार, ठीक है। तो जमीन, तो कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, पहले उनको हल करते हैं फिर स्टार्ट करते हैं। तो what is land made up of? जमीन किससे बनी हुई है? सॉइल, मिट्टी से, रॉक, खड़क से, स्टोन, पत्थर से। तो जमीन किससे बनी होती है? मिट्टी, खड़क और स्टोन, पत्थर से। Why do you see on this land? आप क्या ऑब्जर्व करते हो? माउंटेन, पर्वत, वैली, दरी, वैली, दरी, रिवर, नदी, ओशंस है, जमीन पर ओशंस है। उसके बाद अर्बन रीजन में, मतलब, अ, शहरी भाग में चले जाओ आप, तो आपको बिल्डिंग दिखेंगे, कंस्ट्रक्शन दिखेंगे, ब्रिज दिखेंगे, मॉल दिखेंगे, रोड दिखेंगे शहरी भाग में। और अगर आप रूरल एरिया, ग्रामीण भाग में चले जाओ, आपको खेत दिखेंगे, ऑर्किड्स, बगीचे दिखेंगे, ट्रीज दिखेंगे, जंगल दिखेंगे। ये सारी चीजें कहां पर दिखेंगे? रूरल एरियाज, ठीक है। उसके बाद what has man created on land? जमीन पे आदमी ने क्या बनाया है? शेल्टर बनाया है, खुद के रहने का घर, रोड बनाए हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, और खेती भी बनाई है, एग्रीकल्चर, खेती भी की है उन्होंने, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद fourth question, if deep pit, मतलब अगर डोंगा खड्डा, अंदर तक आपने खड्डा खोदा, डग खोदा in the ground, what you find? आपको क्या फाइंड होगा? Different layers, different layers of soil. ऊपर की मिट्टी बहुत नरम होगी, जैसे जैसे नीचे चले जाओ वैसे वैसे आपको रॉक लगेगा, फिर उसके नीचे और स्ट्रॉन्ग रॉक और स्ट्रॉन्ग रॉक, ऐसे अलग-अलग लेयर मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद is land flat everywhere? Cricket मैदान के जैसे ऐसा सब तरफ फ्लैट है क्या? नहीं ना, फ्लैट कहां पर है? No, land is not flat, land, land is uneven, uneven है। कई जगहों पर ऊंचाई है जिसको हम माउंटेन बोलते हैं, पर्वत बोलते हैं, और कई जगह पर लंबे लंबे खड्डे हैं, इसको हम वैलीज बोलते हैं, बहुत डोंगी वैलीज। ओके, उसके बाद does man produce soil और land? Yes, man can artificially produce a soil by the process called as reclamation. Reclamation, okay, reclamation process क्या होता है? अ, नदी के नीचे का पानी या नदी के साइड का जो जमीन होती है उसको सॉइल में कन्वर्ट कर देना, उसकी जमीन बना देना, या ओशन के नीचे वाली जमीन, सपोज पानी उधर से मूव हो गया, पानी सूख गया, तालाब सूख गया, उसको सॉइल बना देना, ऐसे प्रोसेस को रिकाल्मेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिकाल्मेशन। तो आर्टिफिशियली जमीन बनाने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? रिकाल्मेशन। तो जमीन ऐसे प्रोड्यूस नहीं करती वहां, सिर्फ, अ, ओशन के नीचे की, रिवर के नीचे की, या, अ, शोर है, रिवर का शोर है, जो किनारा है, वहां पर खेती करेंगे। तो ऐसे जब वाटर लेवल कम होगा तो वहां पर आप खेती कर सकते हो, पानी का लेवल बढ़ गया तो अंडर वाटर चली जाएगी जमीन। तो that process is called as reclamation, reclamation या रिक्लेमेशन, देख लेना उसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, रिक्लेमेशन, रिक्लेमेशन ठीक रहेगा। ओके, चलो अब यहां पर देखो, इंट्रोडक्शन शुरू करेंगे लैंड का। Land is made up of, land किससे बनी है? सॉइल, मिट्टी, स्टोन, पत्थर एंड बिग रॉक, बड़े बड़े खड़क, रॉक मतलब खड़क। इट इज अनइवन, जमीन कैसे होती है? अनइवन, कहीं पर ऊंचाई है, कहीं पर खड्डे हैं।
Some place it is hilly at some place, ऊंचाई को क्या बोलेंगे, हिली बोलेंगे। फ्लैट एंड अदर प्लेस, किसी प्लेस पे फ्लैट, फ्लैट है, ओके, लेवल्ड है, और किसी प्लेसेस पे वैलीज भी होंगे, मतलब खड्डे भी होंगे, ओके, ऊंचाई होगी, फ्लैट होगा, हिली होगी। देखो इसको बोलेंगे हिल्स, इसको बोलेंगे फ्लैट, इसको बोलेंगे आ, इसको क्या बोलेंगे, वैली। ये वैली, ये फ्लैट, ये हिली, ऐसी अनइवन है जमीन, okay. All terrestrial living thing, अब देखो जो बॉडीज होते हैं दो तरह के होते हैं, एक होता है सेलेस्टियल, सेलेस्टियल मतलब खगोलीय, मतलब जो स्पेस में रहते हैं, चाँद तारे ऐसे, उसको बोलते हैं सेलेस्टियल बॉडी, और जो जमीन पे होती है उसको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल, उसको क्या बोलते हैं, टेरेस्ट्रियल। याद रखना, सेलेस्टियल टेरेस्ट्रियल दोनों अपोजिट वर्ड है। सेलेस्टियल मतलब जो स्पेस में रहते हैं, चाँद तारे, ग्रह तारे, चंदा सूरज, ये सारी चीजें। टेरेस्ट्रियल मतलब जो जमीन पे रह सकते हैं। तो जमीन पे रहने वाले सारे लिविंग थिंग कहां पर रहते हैं, are given a shelter. Shelter मतलब उसको घर दिया गया, निवास दिया गया बाय लैंड, लैंड पे ही रहते ना। और सम एनिमल, चूहे के जैसे, सम एनिमल डिग बरो, बरो मतलब बिल, बिल खोद के रहते हैं, सांप चूहा, ओके, इन द लैंड, जमीन के अंदर खड्डा खोद के अंदर जाके रहते, बेंडकोली, ठीक है ना, तो वो बिल खोद के भी रहते हैं। Man uses land for farming, खेती करने के लिए भी यूज करते हैं, कंस्ट्रक्शन के लिए, बिल्डिंग वगैरह बनाने के लिए, शेल्टर बनाने के लिए, रोड बनाने के लिए लैंड मैन यूज करता है। उसके बाद we make use of plants and animals which are found in forest land. तो जंगल के जमीन पर जो आपको जानवर मिल जाते हैं, जैसे आप आ, ससा पकड़ के लाओगे या फिर आप कोई एनिमल पकड़ के लाओगे, जो नॉन वेज लोग होते हैं वो खाते हैं उसको काट के, या फिर कुछ औषधि वनस्पति होती है, मतलब जिससे मेडिसिन वगैरह बनती है, तो ऐसी चीजें कहां पर मिलती है, फॉरेस्ट के लैंड पे मिलती है, ठीक है, जंगल में मिलती है। तो land is important resource, land एक बहुत इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है, बिकॉज इसमें हमें मिनरल्स मिलते हैं, मिनरल्स मतलब खनिज, मिनरल्स मिल जाते हैं, क्रूड ऑयल मिलता है, जमीन के अंदर ही मिलता है ना, अरब में, ओके, यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका या फिर अरेबिक कंट्रीज में तेल कहाँ निकलता है, जमीन के अंदर से निकलता है ना। नेचुरल गैस मिल जाएगा, तो इस तरह से नेचुरल गैस का सोर्स जमीन है। मिनरल कहाँ मिलते हैं, सोर्स में, जमीन में मिलते हैं, लैंड में मिलते हैं। क्रूड ऑयल कहाँ पे मिलता है, जमीन में मिलता है। और इसके बावजूद जमीन के अंदर मेटल्स भी मिलते हैं, सोने की खान, कोयले की खान, ये सारी चीजें कहाँ पर मिलती है, जमीन के अंदर मिलती है। So this is the introduction of land. अब जो लैंड बनी होती है वो सॉइल से, मतलब मिट्टी से बनी होती है, और मिट्टी के अलग-अलग लेयर होते हैं। अगर आप खड्डा खोदते जाओगे नीचे तो आपको अलग-अलग लेयर्स दिखाई देंगे, और बेसिकली चार लेयर होते हैं सॉइल के। पहला होता है ह्यूमस जो सबसे ऊपर होता है, उसके नीचे इमैच्योर सॉइल, उसके नीचे layer of soil and small rock, और फाइनली बेड रॉक। बेड रॉक ये बहुत हार्ड होता है, बेड रॉक, ठीक है ना। तो the sequence with which the layers of soil are present from top to bottom, तो ऊपर से नीचे जिस सीक्वेंस में लेयर्स रहेंगे सॉइल के वो कुछ इस तरह से है। तो सबसे टॉप वाला जो लेयर है उसको ह्यूमस बोलेंगे, उसके नीचे क्या रहेगा, इमेच्योर सॉइल, उसके नीचे layer of soil and small rock, छोटा छोटा खड़क होगा, और फाइनली बेड रॉक होगा, बहुत हार्ड उसके नीचे खड़क होगा। ओके, तो सबसे पहला जो लेयर है उसको ह्यूमस बोलते हैं। अब ह्यूमस क्या होता है? The top most layer of soil, जो सबसे ऊपर वाला लेयर होता है मिट्टी का उसको ह्यूमस बोलते हैं। Is formed by the decomposition, मतलब जमा होना, डिकम्पोजिशन ऑफ द रिमेन्स मतलब बाकी रह चुका, ऑफ प्लांट मतलब घास बढ़ गई, सूख गई, वैसे ही रह जाएगा ना ऊपर, उसका लेयर बन जाएगा। एंड एनिमल, एनिमल मर गए, ऊपर ही रह गए सपोज, या फिर नॉन वेजिटेरियन लोग मुर्गे के पंख वगैरह फेंक देंगे, ये टाइप का। Okay, this is called humus. तो सबसे ऊपर वाला जो लेयर होता है जो एनिमल और प्लांट रिमेन्स से बनता है, उसके ऊपर घास की लेयर आ जाएगी एक, तो उस लेयर को क्या बोलेंगे, ह्यूमस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ह्यूमस बोलेंगे। ठीक है, अब सेकंड वाला जो लेयर है उसको बोलते हैं इमेच्योर सॉइल। क्या बोलते हैं, इमेच्योर सॉइल। तो ह्यूमस के नीचे वाला जो लेयर होता है, the layer of the land which is full of sand, इसमें पूरी रेत होती है। ओके, इसमें पूरी रेत होती है, सैंड मतलब रेत, वाळू, सॉइल मिट्टी होती है, स्मॉल स्टोन छोटे छोटे पत्थर होते हैं, वॉर्म्स खेकड़े टाइप छोटे छोटे कीड़े मकोड़े इसमें होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, कीड़े होते हैं इसमें। इज कॉल्ड इमेच्योर सॉइल, इसको क्या बोलते हैं, इमेच्योर सॉइल। तो ह्यूमस के नीचे वाले लेयर को इमेच्योर सॉइल बोलते हैं। Below this there is bed rock. अब इसके नीचे खड़क, खड़क, खड़क का रीजन शुरू होगा, रॉक का। अब इमेच्योर सॉइल के थोड़े नीचे क्या होगा, एक थोड़ा सा, थोड़ा सा टफ सॉइल मिलेगी, उसको बोलेंगे स्मॉल रॉक की सॉइल मिलेगी, और उसके नीचे फाइनली ऐसा रॉक मिलेगा जो ब्रेक ही नहीं होगा, उसको बोलेंगे bed rock. Okay, bed rock, the main mineral of the soil are found in bed rock. तो मिनरल कहां पे मिलेगी, बेड रॉक में। बहुत अंदर तक आपको डिग करना पड़ेगा, खड्डा खोदना पड़ेगा। The type of soil is different in different region, अलग अलग रीजन में मिट्टी अलग अलग टाइप की होगी। ओके, अब ये किस पे डिपेंड करता है, it depends on colour and texture of constituent therein. वहां पर मिट्टी का कलर कैसा है। अब आप कहीं पर बड़े पहाड़ पे चले जाओ, लाल कलर की मिट्टी होगी, उसका टेक्सचर, उसका फील अलग होगा। ओके, उसका, उसका टेक्सचर मतलब उसके पार्टिकल का साइज अलग होगा, मिट्टी का कलर अलग होगा। आप खेत में चले जाओ, मिट्टी कैसी होगी, ब्लैक होगी, और काली खेत में, काली मिट्टी में पानी को पकड़ के रखने की एबिलिटी ज्यादा होती है, लाल मिट्टी में वैसी नहीं होती। ठीक है, तो अलग अलग रीजन में सॉइल अलग अलग होती है। So these are the different layers of soil. समझ में आया? ह्यूमस मतलब जो उसके ऊपर घास वगैरह प्लांट एनिमल बॉडी की वजह से जो डिपोजिशन होके जो सबसे ऊपर का लेयर होता है वो ह्यूमस होता है, और उसके नीचे इमेच्योर सॉइल होता है। इनसे एक छोटे मोटे कीड़े वगैरह कहाँ होते हैं, दूसरे लेयर में इमेच्योर सॉइल में होते हैं, और उसके नीचे बेडरॉक शुरू हो जाएगा। थोड़े से अंदर जाने के बाद इमेच्योर सॉइल और बेडरॉक के बीच में क्या होगा, layer of soil and small rock, थोड़ा थोड़ा मीडियम साइज का रॉक यहाँ पे मिलेगा, लेकिन जैसे ही आप बहुत नीचे चले जाओगे तो बहुत हार्ड रॉक आपको मिलेगा, that is called as bed rock.
तो अब सॉइल फॉर्मेशन को बहुत अच्छे से और डिटेल में समझेंगे विथ डायग्राम। सॉइल कैसे बनती है, ठीक है, देख लो। तो होता क्या है, soil formed by natural process which is very slow, very slow natural process. हाँ, तो होता क्या है, ये जो रॉक होता है, बड़ा सा रॉक, ओके, खड़क, रॉक। अब ये रॉक पे क्या होगा, heat, cold and rain water, इस पे क्या होगा, गर्म होगा, ठंडा होगा, उससे ब्रेक हो जाएगा ना ये हीट, कोल्ड और रेन वाटर, पानी की वजह से रेन वाटर, तो इस पे की मिट्टी बह जाएगी, इस पे की पूरी मिट्टी क्या हो जाएगी, बह जाएगी। Heat, cold and rain water causes weathering of bedrock. Weathering मतलब इसकी इरोजन हो जाएगा, इसका धूप, जमीनी धूप हो जाएगी, पूरी मिट्टी इस पे की बह जाएगी। अब पूरी मिट्टी बह जाने के बाद क्या हो जाएगा, वो गर्म हो जाने की वजह से क्रैक आ जाएंगे, crack in the rock, crack, चीरा पड़तील, भेगा पड़तील, क्रैक, क्रैक इन रॉक, तो इसमें क्रैक्स प्रोड्यूस हो जाएंगे, क्रैक्स प्रोड्यूस हो जाएंगे। ओके, अब क्रैक्स अगर प्रोड्यूस हो गए तो इसमें माइक्रोब्स का भी रोल आ जाएगा। फिर माइक्रोब्स, माइक्रोब्स जो डिकम्पोजिशन करेंगे मिट्टी का, या फिर, या फिर रैट्स होंगे, चूहा वगैरह होगा। ओके, उसके बाद, उसके बाद क्या होगा, इसका इरोजन होगा, इरोजन। अब ये इरोजन होने के बाद क्या हो जाएगा, ये रॉक जो है वो ब्रेक होता जाएगा। या कई बार क्या होता है, जो बिगर प्लांट्स होते हैं उसके रूट्स इसमें घुस जाते हैं, रूट्स ऑफ प्लांट। तो जैसे ही प्लांट के रूट ये रॉक में घुस गए, रॉक ब्रेक हो जाएगा, फूट जाएगा, और फूट के क्या हो जाएगा, सॉइल फॉर्मेशन। क्या हो जाएगा, सॉइल फॉर्मेशन। ठीक है, अब डिटेल में समझो। तो soil form by natural process, ये पूरी नेचुरल प्रोसेस है। Heat, cold and rain water cause weathering of bedrock. Heat, cold और रेन वाटर की वजह से इसकी वेदरिंग हो जाएगी, इरोजन हो जाएगा। Weathering is process in which, अब वेदरिंग मतलब क्या, बेडरॉक मतलब जो खड़क होता है, बड़े-बड़े स्टोन होते हैं, is converted into stone, sand and soil. तो अब इस पे अगर heat, cold, rain water continuously गिरते रहेंगे तो ये ब्रेक हो जाएगा ना भाई, ये ब्रेक हो जाएगा। तो बेडरॉक ब्रेक होके इसका सैंड बनना या स्टोन बनना या सॉइल बन जाना, बारीक हो जाना, ये पिस जाना, that process is called as weathering. उसको क्या बोलेंगे, वेदरिंग बोलेंगे। Okay, this supplies abiotic component of soil. तो सॉइल के अंदर जो अजैविक घटक होते, अबायोटिक मतलब जो जिंदा नहीं होते, वो सप्लाई करते हैं। जैसे कि क्या, सॉइल, सैंड, स्टोन, ये सब सप्लाई करते हैं। अब इसके बाद microbes, worms, insect and rodents, मतलब चूहा वगैरह जो होता है वो उसमें बिल कर देते हैं। बिल करने से वो क्या हो जाएगा, फूट जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। Okay, further adds to the process of soil formation. तो इसको ब्रेक करके वो फिर से उसका इरोजन करेंगे, उसको बारीक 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 करेंगे और क्या हो जाएगा, सॉइल फॉर्मेशन हो जाएगा। Okay, the roots of big tree also और वेदरिंग एजेंट मतलब ये बड़े रॉक्स में अगर बड़े पेड़ की जो रूट होती है, जो मुल्ली होती है, अगर वो घुस गई तो वो ब्रेक हो जाएगा। All these factors cause soil formation. तो बड़े रॉक को, बेड रॉक को ब्रेक करने का काम करना मतलब वेदरिंग करना। और ये कौन कौन करते हैं? हीट, कोल्ड, रेन वाटर, इससे वो ब्रेक हो जाएगा और उससे क्या हो जाएगा, छोटे छोटे पत्थर बन जाएंगे, सॉइल बन जाएगी, स्टोन बढ़ जाएगी। तो इसको क्या बोलेंगे, सॉइल फॉर्मेशन। ठीक है, तो सॉइल फॉर्मेशन आपको समझ में आया। सॉइल फॉर्मेशन में क्या होता है, बड़ा जो बेड रॉक होता है, मतलब बड़ा खड़क होता है, उसमें किसी पेड़ की मुल्ली घुस गई या हीट, कोल्ड, रेन वाटर की वजह से उसका ब्रेक हो जाना और ब्रेक होकर उसकी मिट्टी बनना, that is called as soil formation. Soil formation की प्रोसेस सीखते हैं। ओके, तो सॉइल का 2.5 सेंटीमीटर थिक लेयर बनने के लिए हजारों साल लग जाएंगे। कितने साल लग जाएंगे? हजारों साल लगते हैं। तो ऐसा 20-25 साल में सॉइल नहीं बनती, ठीक है ना। तो this is very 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 gradual, बहुत धीरे होती है ये प्रोसेस, हाँ, बहुत धीरे होती है। This is very gradual लेकिन continuous, slow but steady, continuous और नेचुरल प्रोसेस है। आर्टिफिशियली हम इसको कंडक्ट नहीं कर सकते, बहुत धीरे धीरे होगी, कंटिन्यूअस होगी और नेचुरल प्रोसेस है सॉइल फॉर्मेशन की। ओके, तो weathering of bedrock, weathering of bedrock मतलब सबसे नीचे बेडरॉक है, बेडरॉक छुपा हुआ है, उसके ऊपर वेदर बिछा देना, मतलब उसके ऊपर कवरिंग कर देना। Okay, supplying of abiotic component, मतलब अबायोटिक कंपोनेंट। अब देख लो उसमें कोई आ, मतलब जमीन जिंदा है क्या? नहीं, अबायोटिक कंपोनेंट है। Land is a abiotic component. Biotic मतलब जो जिंदा होते हैं, microbes, living organism, plant, animal, उनको बायोटिक बोलते हैं। अबायोटिक मतलब लैंड। ओके, बेडरॉक नीचे जो खड़क है, सबसे स्ट्रॉन्ग खड़क, उसके ऊपर हम क्या कर रहे हैं, कवरिंग दे रहे हैं, किसकी, सॉइल की। So that is supplying abiotic component. हम क्या कर रहे हैं, अबायोटिक कंपोनेंट सप्लाई कर रहे हैं और सप्लाई करके हम वेदरिंग दे रहे हैं। वेदरिंग मतलब कवरिंग दे रहे हैं, बेडरॉक को कवरिंग दे रहे हैं। ठीक है, अब उसके बाद पढ़ते हैं factors, factors causing soil erosion. Soil erosion मतलब जमीनीची धूप। जमीनीची धूप मतलब बहुत बड़ा पानी गिर गया, पानी गिर गया, पूरी जमीन पे की मिट्टी बह गई, तो नीचे का बेडरॉक एक्सपोज हो जाएगा, तो उसकी वेदरिंग निकल जाएगी ना, वेदरिंग उसकी निकल जाएगी, ऊपर का कवर सारा निकल जाएगा, उसको बोलते हैं जमीनीची धूप, सॉइल इरोजन। अब इसको अवॉइड करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रीनरी बढ़ानी होगी। मतलब अगर घास लगा दोगे आप तो घास की वजह से घास की जो रूट्स होती है, उसके जो मुड़ा असतात, मुल्ली उसकी, उसको क्या करेगी, जमीन के मिट्टी को ऐसे पकड़ के रखेगी, तो पानी गिरने के बाद उसको बहने देगी क्या? नहीं, तो सॉइल इरोजन नहीं होगा। जैसे कि देख लो, सॉइल इफेक्ट किस वजह से जमीनीची धूप होती है। पहले तो जमीनीची धूप या सॉइल इरोजन मतलब क्या, जो बेडरॉक के ऊपर का सॉइल का जो वेदर है, उस सॉइल की जो कवरिंग वो बह जाना, बह जाना, उसको बोलेंगे सॉइल इरोजन। और बेडरॉक एक्सपोज होना। ओके, तो हीट, कोल्ड, वाइंड, कई बार क्या होता है समर में मिट्टी उड़ जाती है पूरी हवा से, बहुत स्ट्रॉन्ग एयर आती है, पूरी मिट्टी उड़ जाती है। ओके, रेन वाटर, बहुत ज्यादा पानी गिर गया, या माइक्रोब्स, खड्डा खोद दिया माइक्रोब्स ने, वॉर्म, ओके, एंड इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े उन्होंने बिल कर दिया अंदर, मिट्टी को हटा दिया। ओके, एक्टिविटीज ऑफ रोडेंट मतलब उंदीर, ओके, लाइक रैट, माइस, इस तरह के जो ये होते हैं, तो क्या क्या करते हैं, खड्डा करते हैं जमीन में और मिट्टी को हटा देते हैं, मिट्टी को हटा देते हैं। रूट्स ऑफ लार्ज ट्री, बहुत बड़े ट्री हो गए उसके रूट्स अंदर घुसेंगे तो सॉइल को हटा देंगे वो। ओके ओके, इस वजह से क्या होता है, सॉइल इरोजन होता है। तो ये सॉइल इरोजन जमीनीची धूप होने के रीजन है। तो सॉइल इरोजन मतलब क्या, नीचे का सबसे नीचे का जो लेयर है बेड रॉक, वो एक्सपोज हो जाना। अगर उसको एक्सपोज करना होगा आपको तो ऊपर का जो वेदरिंग होगा, बेड रॉक का जो वेदरिंग होगा, उसके जो कवरिंग होगा, मिट्टी से जो कवर किया गया है, दैट मिट्टी इज अबायोटिक कंपोनेंट, उसमें कुछ, अ, जिंदा है क्या मिट्टी में? नहीं, तो उसको हटा, उसको हटा देना, उसको बोलेंगे सॉइल इरोजन। और ये कुछ फैक्टर है जिस वजह से सॉइल इरोजन होता है। अब 2.5 centimetre thick layer of mature soil takes thousands of year, हाँ, साल साल लग जाएंगे, हजारों साल लग जाएंगे 2.5 सेंटीमीटर का, अ, वेदर, अ, वेदरिंग देने के लिए। अब ये रॉक है, suppose this is the bed rock, bed rock. अब इसके ऊपर सॉइल का कवरिंग देना पड़ेगा हमें, वेदरिंग देना पड़ेगा। ओके ओके, तो ये वेदरिंग देने को क्या बोलते हैं, सॉइल फॉर्मेशन। तो इसको हजारों साल लग जाते हैं। ओके, अब उसके बाद human activities and natural calamities like flood, बहुत बड़ा पूर आ गया, महापूर, पूरी मिट्टी बह जाएगी ये इसके ऊपर की। ओके, स्ट्रोम, चक्रीवादळ, कॉजेस डिस्ट्रक्शन ऑफ सॉइल, इस वजह से क्या हो जाएगा, सॉइल का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। For the conservation of soil and for prevention of soil erosion, तो आपको अगर सॉइल इरोजन अवॉइड करना है, ये लेयर को उड़ नहीं जान देना है, बह नहीं जान देना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रीन कवर बढ़ाना पड़ेगा। ग्रीन कवर बढ़ाना पड़ेगा मतलब घास, घास, ओके, उस पे ग्रीन पेड़ पौधे लगाओ, पेड़ पौधे लगाने से क्या हो जाएगा, मिट्टी को पकड़ लेगा वो, ठीक है ना। तो अगर घ-, ग्रास ज्यादा होगी जमीन पे तो सॉइल इरोजन नहीं होगा। फोसाइल फ्यूल समझते हैं। फोसाइल फ्यूल मतलब जीवाश्म ईंधन, जो कोल होता है, जमीन के अंदर कोल मिल जाता है, क्रूड ऑयल मिल जाता है, केरोसिन, पेट्रोल, डीजल, ये सारी चीजें जो जमीन के अंदर मिलती है, अब डायरेक्टली नहीं मिलती, उन पे प्रोसेस करके यूज करते हैं हम, लेकिन बेसिकली उसका जो रॉ मटेरियल है वो तो जमीन में ही मिलता है, उसको क्या बोलते हैं, फोसाइल फ्यूल। अब ये फोसाइल फ्यूल कैसे बनता है देख लो। फोसाइल फ्यूल मतलब जीवाश्म ईंधन, तो ये बनता है एनिमल और प्लांट बॉडी से। ओके, मिलियंस ईयर अगो, लाखों साल पहले जमीन की उल्टा पालट हो गई और जो एनिमल्स थे या प्लांट बॉडीज थी वो जमीन के अंदर दब गई। अब जमीन के अंदर दब जाने के बाद उन पे बहुत हाई प्रेशर आ गया, उनका डिकम्पोजिशन शुरू हुआ, तो लाखों साल तक उनका डिकम्पोजिशन चला और वो कन्वर्ट हो गए एक फ्यूल में, that is called as fossil fuel. And coal, दगड़ी कोळसा is the best example of fossil fuel, उसको जीवाश्म ईंधन बोलते हैं। मतलब जो सजीव ऑब्जेक्ट से बने, प्लांट और एनिमल जमीन के अंदर दब के जो बने उसको बोलते हैं fossil fuel. Natural gas, crude oil, ये सारे फोसाइल फ्यूल है, ठीक है। तो देखो The forest on the land is buried, buried मतलब जमीन के अंदर गड़ जाना। ओके, जमीन पे के तो जंगल थे, अंडरग्राउंड जमीन के अंदर दब गए due to the upheavals. Upheavals मतलब उल्टा पालट, उल्टा पालट कॉज्ड इन अर्थ क्रस्ट। जमीन में जो उलट पालट हो गई, सपोज बहुत महापूर आ गया, महापूर आ गया तो नीचे की जमीन ऊपर आ गई, ऊपर का जो प्लांट एनिमल थे वो नीचे दब गए, ठीक है ना। तो ये जो उल्टा पालट हुई अर्थ क्रस्ट में, हिस्ट्री में, पास्ट में, this happens, ये हुआ मेनी मिलियंस ईयर अगो, लाखों साल पहले हुआ। अब ये लाखों साल तक ये एनिमल्स और प्लांट बॉडी जमीन के अंदर दबी रही। ओके, तो from the remains of living thing, अब जो बच गए, मतलब जमीन के अंदर जो दबे रहे, the fossil fuels were created. वो दबे जाके कैसे क्रिएट गए? नेचुरली क्रिएट हुए due to pressure and heat. जमीन के अंदर दबे जाके उन पे प्रेशर अप्लाई हुआ, उसका विघटन हुआ, उस पे डिकम्पोजिशन हुआ, हीट दी गई उसको, और petrol, diesel, kerosene, paraffin, tar, उसके बाद wax can be obtain from this fossil fuel. तो इसी फोसाइल फ्यूल से हम ये अलग-अलग कंपाउंड बना सकते हैं उस पे प्रोसेस करके। तो coal is the best example of fossil fuel. तो फोसाइल फ्यूल पर प्रोसेस करके ये अलग-अलग डेली लाइफ के यूज की चीजें हम बना सकते हैं। तो फोसाइल फ्यूल जीवाश्म ईंधन बोलते हैं इसको। और जमीन के अंदर ह्यूमन बॉडीज और प्लांट बॉडीज जमीन के अंदर दब जाती है due to upheavals occurred million year before. उल्टा पलट हो गई, जमीन के नीचे प्लांट बॉडीज दब गई, तो लाखों साल तक उन पे प्रोसेस होती रही, होते रहे, होते रहे, और फाइनली वो एक, अ, अ, अम, फ्यूल में कन्वर्ट हुए, that is कोल या क्रूड ऑयल, उनको बोला जाता है fossil fuel. Indian subcontinent, Indian का जो सब कॉन्टिनेंट है उसका वेदर स्टडी करने के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया, उसको बोलते हैं इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट। अब ये इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या करता है? वेदर फोरकास्टिंग करता है, हवामानाचा अंदाज बांधने, मतलब कब पानी गिरेगा कब नहीं गिरेगा, ठीक है। तो समझो Natural Resources जो है, कौन से कौन से Natural Resources हमने पढ़े? In the form of air, water and land, हवा, पानी और जमीन आर स्केयर, मतलब ये लिमिटेड है, okay. Therefore we must use them carefully, okay. Air, water और लैंड को केयरफुली यूज करना जरूरी है, तो इसलिए एक डिपार्टमेंट बना गया, जैसे कि मैंने बताया आपको, Indian meteorological department, in order to study the weather, okay, climate study करने के लिए इंडियन सब कॉन्टिनेंट का एक डिपार्टमेंट बनाया गया, Indian meteorological department, establish in 1875। अब ये डिपार्टमेंट क्या-क्या करता है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। इट ऑब्जर्व द वेदर, ये वेदर को ऑब्जर्व करेगा and makes the prediction, makes the prediction, और क्या करेगा, प्रेडिक्शन कैसे करेगा? Weather and rain forest forecast, पानी कब गिरेगा, धूप ज्यादा रहेगी क्या, अब इस साल मानसून कब आने वाला है, ये सारी चीजों का अंदाज किस डिपार्टमेंट के हिस्से में आता है? इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। कब बनाया गया? 1875 में। ओके, अब ये क्या करता है? Conduct research related to change in weather, ओके, अब आप ऑब्जर्व कर रहे हो, एक न्यूज आती है कि भाई, अम, अगले 50 साल में सन का टेम्परेचर इतना बढ़ जाएगा कि ऐसे रिसर्च कहाँ पर होते हैं? इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। और आपने देखा होगा कि एयर पॉल्यूशन या किसी भी तरह का पॉल्यूशन इतना बढ़ गया है कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ग्लोबल वार्मिंग मतलब अर्थ का टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। तो ये जो अर्थ का टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है इसको बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड जो कुछ भी स्टडी है, स्टडी और development related to global warming, ये कौन करेगा? आईएमडी, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। तो ये जो, अ, Natural Resources है, Air हो गया, वाटर हो गया, लैंड होगा, ये स्केयर है, इनका केयरफुली यूज करना जरूरी है। और इनका यूज कैसे किया जाए और फोरकास्ट वेदर की कंडीशन क्या है, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट के रिलेटेड स्टडी करने के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट 1875 में। इसका काम क्या है? वेदर को ऑब्जर्व करना, वेदर का फोरकास्ट करना, अंदाज बांधना कब पानी गिरेगा कब नहीं गिरेगा, लोग रेडी रहेंगे। Conduct research related to weather change, weather अगर चेंज हो रहा है तो उसका रिसर्च करना और डेवलपमेंट करना रिगार्डिंग ग्लोबल वार्मिंग। अब अलग-अलग डायग्राम समझते हैं। सबसे पहले ये डायग्राम देखिए, लेयर्स ऑफ लैंड, इसमें सबसे ऊपर ह्यूमस दिखाई दे रहा है, ह्यूमस सॉइल, उसके नीचे इमैच्योर सॉइल, उसके नीचे रेड कलर का layer of soil and small rocks, और सबसे नीचे सबसे हार्डेस्ट बेड रॉक का लेयर है। अब ये दूसरी डायग्राम, इस डायग्राम में क्या है? Properties of various gases in the air. तो हमें पता है air is mixture of various kinds of gases. तो सबसे ज़्यादा इसमें 78% नाइट्रोजन होता है, 21% एयर ऑक्सीजन होता है, 0.9% आर्गन होता है जो इनर्ट गैस होता है, और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% होता है, और बचा हुआ जो 0.07% है वो अदर कंस्टिट्यूएंट होते हैं। तो इन सारे कंपोनेंट को मिला के 100% होता है। अब एक चीज़ याद रखना, टोटल अर्थ का जो ग्लोब है उसमें 29% लैंड है, जो ग्रीन कलर की ऊपर दिखाई दे रही है ना, और नीचे रेड में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किया हुआ है उसका, और जो ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है वो सारा वाटर होता है। तो ऐसे 71% का of earth surface is occupied by water and 29% earth surface is occupied by the land. What is similarity between these three pictures? तो ये जो तीन डायग्राम दिखाई दे रहे हैं, पहले डायग्राम में इंडस्ट्रियल जो धुआँ होता है, इंडस्ट्री का धुआँ, उसको एयर में छोड़ा गया, एटमॉस्फेयर में छोड़ा गया है। दूसरे पिक्चर में एक व्हीकल दिखाया गया है और वो धुआँ छोड़ रहा है, और तीसरे वे-, पिक्चर में फॉरेस्ट फायर, मतलब कि जंगल में आग लगी हुई है। तो तीनों सिचुएशन में इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है, जिस वजह से धुआँ निकल रहा है, और ये धुआँ क्या करेगा, एयर को पॉल्यूट कर देगा। एयर पॉल्यूशन कॉजिंग तीनों पिक्चर है। अब ये डायग्राम क्या दिखा रही है, in metropolitan cities like Mumbai, Pune और Nagpur, boards are displaced at a place of heavy traffic to show the proportion of the various constituent of the air at that plate place. Due to this boards we can see the amount of harmful element in it. तो ये बोर्ड क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो जिस जगह पर आप रुके हुए हो वहाँ पर एयर का कंस्टिट्यूएंट क्या है, मतलब वहाँ पर पॉल्यूशन लेवल क्या है। ऐसे बोर्ड्स मेट्रो सिटी में लगाए जाते हैं।
अब एक सवाल कॉमनली मुझे स्टूडेंट लाइफ पे आता था कि भाई अर्थ सरफेस का 71% पार्ट अगर वाटर ने ऑक्यूपाई किया है तो हमें वाटर प्रॉब्लम क्यों फेस करना पड़ता है? तो इसका रीज़न क्या है, जो 71% वाटर है उसमें का 97% वाटर सीज में या ओशन में है, समंदर में है, तो ये खारा पानी होता है, इसको हम यूज़ नहीं कर सकते। और जो 2.7% वाटर है वो ग्राउंड वाटर है, ज़मीन के अंदर है या आइस के फॉर्म में अंटार्कटिका पे अवेलेबल है। तो बचा कितना फिर? 0.3% पानी ही पीने के लायक होता है और वही फ्रेश वाटर होता है। इसीलिए हमें पानी का प्रॉब्लम फील करना पड़ता है या फेस करना पड़ता है। अब चैप्टर की शुरुआत में ही ये क्वेश्चन दिया गया था, observe the picture alongside and answer the question. तो पहला सवाल क्या है, where do we see the birds. तो बर्ड्स कहाँ पे देख रहे हो आप? हवा में। तो हवा को क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर। तो bird is in atmosphere. Where is the cow grazing, गाय कहाँ पर चल रही है? लिथोस्फीयर, ज़मीन पे चल रही है। Locate the trees and the road, road भी लिथोस्फीयर पे है, ओके, ज़मीन पर है। Where does the river come from, how does it flow, तो ये कहाँ पर होगा? ये हाइड्रोस्फीयर में होगा, ओके, हाइड्रोस्फीयर में आएगा। वेयर इज द एरोप्लेन, ये एटमॉस्फेयर में होगा, हवा में होगा। Where are the fish seen, ये हाइड्रोस्फीयर में होंगे, पानी के अंदर। On what is the sail boat floating, मतलब जो नाव तैर रही है वो कहाँ पर तैर रही है? हाइड्रोस्फीयर में। तो ये एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और lithosphere, these are the three spheres of the earth. Do not forget to like, subscribe and share our channels Kota Pattern Science Wala and of Physics, and also the Facebook page The Hind Group of Institution. Thank you.